YouTube channel PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए हम जो तैयारी अपनी कर रहे हैं सीटेट की, हम तैयारी कर रहे हैं एनसीईआरटी, तो साइंस की हम प्रिपरेशन अपनी कर रहे हैं। सिक्स टू एट तक हमें एनसीईआरटी साइंस अपनी सारी तैयार करनी है। एक एक चैप्टर जो है चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज हमें अपना प्रिपेयर करना है, तैयार अपना करना है, जिससे जो हमारी तैयारी है वो बेस्ट हो सके। तो आज जो हम ये क्लास सेवन्थ की हम साइंस का डिस्कशन अपना कर रहे हैं, जिसमें आज जो हम चैप्टर डिस्कस करने वाले हैं, चैप्टर थर्ड आपका है ऊष्मा। चैप्टर फोर्थ थर्ड चैप्टर तक हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तीन चैप्टर आपके सेवन्थ जो साइंस आपकी है, सातवीं जो क्लास है विज्ञान की एनसीईआरटी आप डिस्कस कर रहे हो, जिसमें तीन चैप्टर ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज हमारा चौथा चैप्टर है जो ऊष्मा आपका है। इससे पहले हमने जो क्लास सिक्स की एनसीईआरटी है साइंस की पूरी खत्म हमने कर लिया है, फिनिश अपनी कर लिया है, सारे जो चैप्टर वाइज हम टॉपिक अपने कर चुके हैं। अगर आपको वो क्लासेस चाहिए, वो वीडियो आपको चाहिए तो प्लेलिस्ट से जाकर आप देख सकते हो। अलग से एक आपकी प्लेलिस्ट बनी हुई है जिसमें क्लास सिक्स के आपको सारी जो क्लासेस है वो आपको मिल जाएगी। दूसरी प्लेलिस्ट में आपको जो क्लास सेवन्थ की चल रही है वो वाली प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। और जल्दी आपको नोट्स भी आपके लिए अवेलेबल होने वाले हैं, सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे। अगर आपको जो बच्चा जो वन टू फिफ्थ जो इंग्लिश में प्रिपेयर कर रहा है या फिर हिंदी में सीटेट की जो तैयारी जो आप मीडियम रखा है, इंग्लिश या हिंदी दोनों मीडियम अगर आपने रखा है तो आप बुक परचेज कर सकते हो। देखिए बुक अगर आपको चाहिए एनसीईआरटी की तीनों वॉल्यूम में जो आपके ऑनलाइन वाले पेपर हुए हैं उनकी बुक भी आपको मिल जाएगी। चलिए तीनों वॉल्यूम आपके लिए लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा बुक का, जहां से आप बुक जो है वो परचेज कर सकते हैं। जो ऑनलाइन वाले पेपर आपके हुए थे जो दो हज़ार इक्कीस बाईस में आपके हुए हैं ये भी आपका है, और जो बाईस और तेईस में आपके ऑनलाइन पेपर हुए हैं सीटेट के सारे पेपर आपको मिल जाएंगे। दो हज़ार ग्यारह से इक्कीस तो तीन वॉल्यूम में आपकी जो बुक है दो हज़ार ग्यारह से बीस तीन वॉल्यूम में आपकी बुक जो है वो तैयार हुई है, जिसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको बुक मिल जाएगी। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अभी ऑफर आपके लिए चल रहा है तो भी जो बुक है, बुक का जो प्राइस है वो आपको कम कीमत पर ऑफर के लिए आपका जो ऑफर चला हुआ है उसमें कम प्राइस में आपको जो बुक है तीनों बुक आपको मिल जाएगी। हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है, जिसमें भी आपको पढ़ना है वो पढ़ सकते हो। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपका है, वहाँ से जाकर आप जो बुक है वो परचेस कर सकते हो। चलिए अब अपने चैप्टर की ओर चलते हैं जो आज का हमारा चैप्टर है। चलिए आज जो हम चैप्टर करने वाले हैं ये हमारा चैप्टर फोर्थ है ऊष्मा। चैप्टर फोर्थ जो कि ऊष्मा है, तो ऊष्मा के बारे में हम पढ़ेंगे चैप्टर थर्ड तक। जो थर्ड आपका है, तीन चैप्टर हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं अपने। चलिए नेक्स्ट चैप्टर जो है हमारा चैप्टर फोर्थ, इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो पहला पॉइंट आता है हमारा चैप्टर का, चैप्टर फर्स्ट जो है वस्त्र, तो वस्त्र जो होता है यानी जो क्लोथ है, जो वस्त्र आपके होते हैं, तो वस्त्र के बारे में आप ऑलरेडी जो लास्ट चैप्टर आपका था उसमें आप पढ़ चुके हो। रेशों से जो आपने धागा बनाया था, रेशों से जो वस्त्र बनाया था वो आपने पढ़ा था। इससे पहले हमने सिक्स क्लास में भी हमने जो धागा था, जो कप, जो पौधों वाला पढ़ा था, और जो ये वाला चैप्टर था हमारा रेशों से वस्त्र, ये आपका जो जानतर था यानी जंतुओं से, एनिमल से जो बनाए जाते हैं वो आपने पढ़ा था। इससे पहले पौधों से हमने पढ़ा था कि जो कपास वगैरह के बारे में हमने पढ़ा था। अब हमें जो चैप्टर आता है वह ये ऊष्मा, तो इसमें पहला टॉपिक है हमारा वस्त्र। तो वस्त्र के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो इसमें यही बताया गया है कि जो अध्याय तीन आपका है, जो चैप्टर थर्ड में आप पढ़ चुके हैं कि ऊनी वस्त्र जांतव रेशों से बनाए जाते हैं। जो ऊनी वस्त्र होते हैं, जो आप विंटर सीजन, जो कि अब जो सीजन चल रहा है आपका विंटर का, सर्दियों का मौसम जो चल रहा है, तो इसमें जो आप कपड़े पहनते हो ऊनी, ये जंतुओं के रेशों से बनाए जाते हैं। जो एनिमल्स है उनके रेशों से ये बनाए जाते हैं, उनके जो धागे बनाए जाते हैं, जो एनिमल से की जो खाले उतार कर जो बालों से, एनिमल के जो बाल होते हैं उनसे जो कपड़े बनाए जाते हैं, उनकी बात इसमें बताई गई है, जो आप ऑलरेडी चैप्टर में पढ़ चुके हो, जो इससे पहले चैप्टर आपने कवर किया है रेशों से वस्त्र, उसमें आपने ऑलरेडी सब कुछ पढ़ा हुआ है। सूती वस्त्र पादप रेशों से बनाए जाते हैं। तो इसमें जो बताया गया है कि जो सूती वस्त्र आपके होते हैं, जो कॉटन के कपड़े होते हैं, जो आप गर्मियों में पहनते हो, सूती वस्त्र इसमें बोला गया है, वे आपको पौधों के जो पौधे होते हैं उनके रेशों से बनाए जाते हैं। हम शीतकाल में ऊनी वस्त्र पहनते हैं जो हमें गर्म रखते हैं। तो शीतकाल यानी शीतकाल का जब टाइम होता है, जब शीतलहर आपकी चलती है, शीतकाल की इसमें बात की गई, ठंडे मौसम की इसमें बात की गई है। तो ठंडा जब मौसम होता है, विंटर सीजन जब होता है, उसमें हम जो कपड़े पहनते हैं वो ऊनी पहनते हैं, जिससे हमें जो सर्दी है वो कम लगे और हमारा जो शरीर है वो कैसे रहे, गर्म, यानी हमारी बॉडी को गर्म रख सके, इसलिए हम जो कपड़े पहनते हैं वो ऊनी कपड़े पहनते हैं। जब मौसम गर्म होता है तब हम हल्के रंग के सूती वस्त्र पहनना पसंद करते हैं। जब मौसम कैसा होता है, जब मौसम यानी गर्म आपका रहता है, धूप आपकी निकली हुई होती है, जैसे अभी भी आप देखते होगे जब धूप निकल जाती है तो जो आप ऊनी कपड़े पहने रखते हो वो आप निकाल देते हो। जब धूप जो होती है वो आपकी थोड़ी गर्माहट वाली होती है तो उस टाइम आप जो कपड़े ऊनी वाले पहनते हो वो निकाल देते हो। तो इसी में यही बात की गई है कि जब गर्म मौसम रहता है तो उसमें हम हल्के रंग के सूती वस्त्र पहनना पसंद करते हैं। तो समर, जब आपका समर टाइम चलता है, जब गर्मियों का समय आपका रहता है, तब कौन से कपड़े पहनते हो, हल्के रंग के आप कपड़े पहनना पसंद करते हो, वो भी सूती जो कॉटन होता है जिसमें आपको गर्मी ना लगे, ये हमें ठंडक का अनुभव कराते हैं। तो जो ऊनी जो कपड़े होते हैं, ये जो आपके सूती कपड़े आप पहनते हो, हल्के रंग के कपड़े पहनते हो, ये कैसा फील कराते हैं आपको, ये फील कराते हैं कि ठंडक यानी गर्मी से बचने के लिए हम सूती कपड़े पहनते हैं जो हमें ठंडक का एहसास कराते हैं, ठंडा हमारे शरीर को रखते हैं। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट, शीतकाल में आप घर के अंदर ठंड का अनुभव करते हैं। तो शीतकाल में आप क्या करते हो, शीतकाल में आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हो कि आप घर में ही रहे, यानी ठंड से बचने के लिए आप घर में रहना या फिर रज़ाई के अंदर ही ज़्यादा रहना पसंद करते हो। आपको ये अनुभव रहता है, ये फील आपको रहता है कि शीतकाल जब सर्दी का समय रहता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जो टाइम है वो अपना स्पेंड जो करें वो घर में ही स्पेंड कर सकें।
अगला पॉइंट है, यदि आप बाहर धूप में आ जाए तो गर्मी का अनुभव करते हैं। जब आप धूप में बैठ जाते हो तो जब सर्दी आपकी होती है तो दोपहर के टाइम जब धूप आपकी निकलती है तो धूप में क्या करते हो आप, थोड़ी देर धूप में बैठना पसंद करते हो, जिससे जो बॉडी होती है वो गर्मी यानी गर्मी आपको मिल सके। तो जो सूर्य है, जो सूर्य निकलता है सर्दियों के टाइम पर, तो ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि जो गर्माहट है यानी इसका सूर्य की धूप में भी बैठ सके। अगला पॉइंट है, ग्रीष्म काल में तो आप घर के अंदर भी गर्मी का अनुभव करते हैं। और इसके जो अपोजिट है यानी जब ग्रीष्म काल आपका होता है, गर्मियों का टाइम आपका होता है, समर टाइम की इसमें बात की गई है। जब मानसून जो होता है वो समर का आपका रहता है, गर्मियों का समय में आप क्या करते हो, घर के अंदर भी आपको गर्मी लगती है। जब आप पंखे वगैरह में भी आप बैठे रहते हो तब भी आपको गर्मी का एहसास होता है, क्योंकि उस टाइम क्या होता है, जो मौसम होता है वो गर्म आपका रहता है, जिस वजह से जो आपको घर में भी गर्मी का एहसास होता है। अब आता है अब आपका कि गर्म तथा ठंडा ऊष्मा में। अब नेक्स्ट हो जो टॉपिक है आपका गर्म तथा ठंडा, यानी हॉट और कोल्ड की इसमें बात की गई है। गर्म तथा ठंडे में इसमें देखते हैं। पहला पॉइंट, अपने दैनिक जीवन में हम अनेक वस्तुओं के संपर्क में आते हैं। जो हमारा डेली रूटीन है यानी डेली लाइफ जो हमारा चल रहा है, डेली रूटीन जो हमारा रहता है, तो इनमें क्या होता है, हम अनेक जो ऐसी वस्तुएं होती हैं, ऐसे सब्सटेंस होते हैं, ऐसे ऑब्जेक्ट होते हैं जिसके कॉन्टैक्ट में हम आते हैं। इनमें से कुछ गर्म है और कुछ ठंडी। तो इनमें से कुछ चीज़ें क्या होती है आपकी गर्म होती है, हॉट होती है, और कुछ चीज़ें ऐसी होती है जैसे कोल्ड आपकी होती है। जैसे एज कंपेयर देखिए, जब गर्म यानी जब चाय आप पीते हो क्या है गर्म आपकी है। इसी तरह जब आप दही वगैरह दही लेते हो, चाय लेते हो, वो क्या होती है ठंडी आपकी होती है। तो इसमें यही बात आपकी बोली गई है। अब है आपका चाय गर्म तथा बर्फ़ ठंडी होती है। देखिए इसमें यही बात आपकी बोली गई है कि जो चाय होती है वो गर्म, जैसे आप सुबह सुबह जो चाय पीते हो क्या यानी गर्म चाय आप पीते हो, इसी तरह जो बर्फ़ होता है आपका, बर्फ़ क्या होता है ठंडा आपका होता है। कुछ वस्तुएं ठंडी है जबकि कुछ गर्म है। तो इसमें यही बताया गया कि कुछ चीज़ें जो होती है वो ठंडी होती है और कुछ चीज़ें जो होती है वो गर्म आपकी रहती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है अब आपका, कुछ वस्तुएं दूसरी वस्तुओं की अपेक्षा अधिक गर्म होती है। जो कुछ वस्तुएं होती है वह दूसरी वस्तुओं की कंपेयर में क्या होते हैं अधिक गर्म होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, कुछ वस्तुएं दूसरी वस्तुओं की अपेक्षा अधिक गर्म होती है जबकि कुछ वस्तुएं दूसरी की अपेक्षा अधिक ठंडी होती है। तो कुछ वस्तुएं क्या होती है गर्म होती है और कुछ वस्तुएं जो होती है, जो वस्तुएं सब्सटेंस जो होती है आपकी वो आप, क्या होती है अधिक ठंडी आपकी रहती है। कुछ ठंडी रहेगी कुछ गर्म रहती है। कोई वस्तु दूसरी वस्तु की अपेक्षा अधिक गर्म है। कोई वस्तु क्या होती है एज कंपेयर टू अदर जो आपकी वस्तु होती है उसके कंपेयर में गर्म होती है, कोई ज़्यादा ठंडी आपको मिलेगी। तो प्राय हम इसका पता वस्तुओं को स्पर्श, तो इसका जो पता होता है हम कैसे लगाते हैं, उसे स्पर्श कर कर, उसे छू कर, टच कर कर, तभी तो हमें पता चलेगा कि जो वस्तु है, जो चीज़ है, जो वस्तु है आपके होते हैं, जो सब्सटेंस है, तो वो कैसा है, या तो ठंडा है या गर्म है। जब हम उसे टच करेंगे तभी हमें उसका पता चलेगा।
अब आता है नोट में कि आपको परामर्श दिया जाता है, तो आपको एक परामर्श दिया जाता है कि बहुत अधिक गर्म वस्तुओं को ना छुए। तो बहुत अधिक जो गर्म वस्तुएं होती हैं उनको आपको नहीं छूना चाहिए। अगर आप उन्हें छुओगे तो आपका जो हाथ है वो जल जाएगा। तो बहुत अधिक जो गर्म वस्तुएं होती है तो उनको आपको नहीं छूना चाहिए। मोमबत्ती की ज्वाला अथवा स्टोव छूते समय सतर्क रहे। जो मोमबत्ती की जो ज्वाला होती है, यानी जब मोमबत्ती जलती हुई रहती है तो मोमबत्ती का जब मोमबत्ती आप जलाते हो तो जलाने के बाद जो मोमबत्ती की जो ज्वाला होती है, यानी मोमबत्ती जली हुई मोमबत्ती को आपको ऊपर से जो उसकी आग, जहाँ से आग आपकी निकलती है, जो बत्ती आपके होते हैं, तो वहाँ पर आपको टच नहीं करना है, जिससे आपको अगर आप उसे टच करोगे, वहाँ पर आप अपना हाथ रखोगे तो आपके हाथ जो, जो है वो जल जाएगा। उसी तरह आपकी बात की गई है जो स्टोव होता है, जो स्टोव आपके आते हैं तो उनको भी आपको टच नहीं करना है, उनको भी नहीं छूना है, वो भी बहुत गर्म आपके होते हैं। अब आता है गर्म तथा ठंडी वस्तुएं। तो गर्म तथा ठंडी वस्तुएं की बात करते हैं। सबसे सबसे पहले इसमें आता है वस्तु जो है वो ठंडी है, शीतल है या फिर गुनगुना या गर्म है। जैसे चाय के प्याले में सबसे पहले आती है आइसक्रीम। तो जो आइसक्रीम आप खाते हो तो आइसक्रीम कैसी होती है आपकी, ठंडी होती है, तो वो कहाँ पर आएगी, यहाँ पर आएगी, यानी आइसक्रीम ठंडी होती है। नेक्स्ट आगे आता है अब आपका चाय के प्याले में रखी चम्मच। तो चाय के प्याले में जो रखी जो चम्मच होती है, तो चाय के जो चाय आपकी चाय के प्याले में जो चम्मच रखी जाएगी तो वो कैसी होगी, गर्म आपकी होगी। फलों का जो रस होता है वो आपका दोनों तरह से आपका फल आपका आता है। फलों का जो रस होता है, अब आपका जो मिक्सचर वाला जो फ्रूट का जो जूस आता है, फ्रूट जूस जो पैकिंग में आता है, वो क्या होता है आपका, वो आपका नॉर्मल आपका रहता है। अगर आप उसे चाहे फ्रिज में रख सकते हो, नहीं चाहते तो आप फ्रिज से बाहर भी उसको रख सकते हो। तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आप उसे गर्म या ठंडा पीना चाहते हो, यानी किस तरह का आप रखना चाहते हो, गर्म रखोगे या ठंडा, that is ये डिपेंडेंट किस पर है, आप पर, आप लोगों पर निर्भर करता है, आप लोगों पर डिपेंड है कि आप उसे ठंडा पीना चाहते हो या गर्म कर पीना चाहते हो। यानी आप अगर आप फ्रिज में रख दोगे तो वो ठंडा हो जाएगा, अगर आपको एज नॉर्मल आपको पीना है तो वो आपका कैसा रहेगा, गर्म आपका रहेगा। तो तलने के लिए उपयुक्त किसी बर्तन की हत्ती जो आप तलना, यानी आप क्या करते हो, किसी सामान को आपको पकाना है, तलना है, जैसे आपको कोई जो चीज़ होती है वो आपको तलना है, तो तलने के लिए जो बर्तन आप रखते हो, जैसे आपका जो बर्तन होता है, जो जिस बर्तन में आप जो आपके बर्तन है तो वो बर्तन आपने लिया, तो उस बर्तन का जो स्टैंड होता है, जो हत्ती होती है, बात जो बर्तन पकड़, एज आप कंपेयर कर लीजिए, कुकर आपने ले लिया, कुकर आपका है तो कुकर की जो हत्ती होती है तो इस पर क्या होता है, ज़्यादातर प्लास्टिक आपकी चढ़ी होती है। तो अगर वो प्लास्टिक की है तो प्लास्टिक की होगी तो वो ठंडी आपकी रहेगी, लेकिन अगर वो प्लास्टिक की ना है तो उसके साइड में जो क्या है प्लास्टिक आपकी नहीं लगी हुई है, प्लास्टिक ये या तो डैमेज आपकी हो गई या फिर उस पर प्लास्टिक ही नहीं है, तो फिर क्या होगी, वो आपकी गर्म हो जाएगी। तो हत्ती भी क्या होती है, गर्म आपकी होती है। तो ये भी किस पर डिपेंड करेगा, आप लोगों पर डिपेंड करता है कि आप किस तरह का बर्तन रख रहे हो।
अब आता है अगला पॉइंट, तीन पात्रों में पानी के ताप का अनुभव करना। तीन पात्र आपके लेने हैं और उसमें आपको जो पानी है उसका अनुभव करना है, उसको फील करना है कि जो पात्र आपने लिया है। चलिए पहला पॉइंट आता है कि तीन पात्र अथवा बर्तन आपको लेने हैं। तीन बर्तन जो बर्तन होते हैं वो आपको रखने हैं। इन पर ए बी सी नाम अंकित करना है, तो इनका जो नाम रखना है आपको ए बी सी करके आपको इनका नाम रखना है। पात्र ए में ठंडा पानी तथा पात्र बी में गर्म पानी लीजिए। क्या करना है आपको, जो पहला बर्तन आपने लिया पहले बर्तन में आपको ठंडा पानी रखना है। दूसरा जो बर्तन है जिसका नाम आपने बी रखा है उसमें आपको गर्म पानी रखना है। तीसरे जो बर्तन है कुछ ठंडा और कुछ गर्म पानी मिलाकर पात्र सी में आपको डालना है। तो उसमें क्या रखना है आपको, मिक्सचर पानी रखना है, यानी ठंडा गर्म करके जैसे आप नहाते हो तो उस तरह क्या ठंडा गर्म पानी करके आपको रखना है, जो गुनगुने की तरह आपका हो जाता है, तो उस तरह का पानी आपको रखना है। अब अपने बाएं यानी जो बाएं है, जो वाम आपका है हाथ को पात्र ए में तथा दाहिने दक्षिण हाथ को पात्र बी में आपको डालना है। दोनों हाथों को यानी एक हाथ आपको क्या करना है, एक हाथ जो है वो आपको ए में डालना है जो ए बर्तन आपने लिया है, दूसरा वाले में यानी ए जो आपका था ठंडा, ए में क्या रखा था आपने, ठंडा पानी रखा था, बी में आपने गर्म, तो ठंडे गर्म पानी में आपको अलग अलग जो हाथ है यानी दो हाथ आपके हैं तो एक ए में डालना है एक बर्तन में और एक दूसरे बी वाले बर्तन में आपको डालना है। दो तीन मिनट तक पात्रों में आपके डूबे रहने चाहिए, यानी दो तीन मिनट तक जो हाथ आपके है वो उस जो बर्तन है पानी वाला उसमें आपको रखने हैं। अब दोनों हाथों को एक साथ पात्र सी में डुबाए। फिर क्या करना है आपको, वहाँ से निकालने के बाद आपको जो हाथ आपके है दोनों हाथों को ही क्या जो ठंडा गरम ठंडा गरम मिक्सर जो पानी आपका है उसमें आपको डालना है। जो गुनगुना की तरह आपका पानी है उस पानी में आपको वो डालना होगा। सुनिश्चित करना है कि पानी इतना गर्म ना हो कि आपका हाथ जल जाए। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि पानी इतना भी गर्म नहीं होना चाहिए कि आपका जो हाथ है वो जल जाए। तो पानी क्या है, गुनगुने की तरह आपको पानी रखना है जिसमें आपके जो हाथ है इजीली आपके जो हाथ है वो आप डाल सको। मेरा बायां हाथ कहता है कि मग सी में पानी गर्म है, तो मेरा जो बायां हाथ है वो क्या कहता है कि जो मग सी में जो पानी है जिसमें मिक्सर पानी हमने रखा है, ठंडा गर्म मिला कर रखा है, तो उसका जो पानी है वो गर्म पानी है। लेकिन दाहिने हाथ उसे पानी को ठंडा बताया, लेकिन जो हमारा दूसरा हाथ है जो दाहिना हाथ है वो उस पानी को क्या बताया कि इसमें पानी जो है वो ठंडा पानी है। यह है निश्चय करने के लिए कोई वस्तु गर्म है या ठंडी, हम अपनी स्पर्श इंद्रियों पर विश्वास नहीं करते। तो इससे हमारे पास क्या कंक्लूजन आता है, जो निष्कर्ष निकल कर यह आता है कि हमें कभी भी जो इंद्रियां आपकी है तो उन पर विश्वास नहीं करना चाहिए कि ये क्या, ये आपकी जो इंद्रियां है इन पर विश्वास नहीं करना चाहिए कि जो वस्तु गर्म है या ठंडी, तो यह हमें कभी भी धोखा दे सकते हैं, यह कभी भी हमें क्या दे सकते हैं, धोखा दे सकती है। तो इंद्रियों पर विश्वास नहीं करना चाहिए, स्पर्श जो आपकी इंद्रियाँ है उन पर विश्वास नहीं करना चाहिए। अब आता है नेक्स्ट आपका अगला किसी वस्तु की उष्णता गर्मी की विशेषता माप उसके ताप से की जाती है। तो किसी भी वस्तु की जो सब्सटेंस आपका है उसकी जो गर्मी की जो विशेषणता होती है वो माप उसके ताप से की जाती है। जो उसका ताप होता है, जो उसका टेम्परेचर है, उससे पता की जाती है। ताप मापने के लिए उपयोग की जाने वाली युक्तियों को तापमापी थर्मामीटर कहते हैं। तो जिससे जिससे ताप मेजर किया जाता है, ताप मापा जाता है, उस जिससे ताप हम नापते हैं, मेजर करते हैं, तो उस चीज़ को यानी उपयोग करने के लिए क्या है, उस युक्ति को तापमापी यानी थर्मामीटर आप कहते हैं। क्या बोलते हैं उसको? थर्मामीटर बोला जाता है। जैसे आप डॉक्टर के यहाँ पर आप बुखार चेक कराने जाते हो या आपके घर में भी थर्मामीटर आपका होगा, यानी फीवर चेक करने के लिए किसका यूज़ किया जाता है? थर्मामीटर का आपका यूज़ किया जाता है। अब नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका तापमापन। तापमापन होता क्या है? क्या आपने कोई तापमापी देखा है? तो तापमापन जो है या फिर आपने जो तापमापी देखा है तो थर्मामीटर की इसमें बात की गई है। चलिए सबसे पहले इसमें पॉइंट आता है पहला, जब कभी आपको या आपके परिवार में किसी को बुखार चढ़ा था तो टेम्परेचर ताप को थर्मामीटर तापमापी से मापा गया था। आपको कभी ना कभी फीवर ज़रूर होगा या फिर आपकी जो फैमिली है उसमें किसी ना किसी को बुखार हुआ होगा, फीवर ज़रूर हुआ होगा। तो जब आप जो टेम्परेचर जो आपका ताप होता है तो उसको मेज़र करने के लिए, उसको नापने के लिए क्या करते हो आप? थर्मामीटर का यूज़ करते हो। तो तापमापी जो यानी थर्मामीटर को ही तापमापी इसमें बोला जाता है कि ताप मापने वाला क्या है? थर्मामीटर। तो उससे आप उसका टेम्परेचर नापते हो, मापते हो। तो जिस तापमापी से हम अपने शरीर के ताप को मापते हैं उसे डॉक्टरी थर्मामीटर कहते हैं। तो उसे क्या बोला जाता है? डॉक्टरी थर्मामीटर उसे बोला जाता है, जिससे टेम्परेचर जो हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर है जिससे मेजर किया जाता है वो आपका थर्मामीटर होता है। आता है अगला पॉइंट, किसी थर्मामीटर को अपने हाथ में पकड़िए तथा इसका ध्यानपूर्वक आपको परीक्षण करना है। जो थर्मामीटर आपको लेना है अपने हाथ से उसको पकड़ना है और उसका परीक्षण आपको करना है। तो डॉक्टरी जो थर्मामीटर होता है वो किस तरह का होता है, चलिए एक बार ये देख लेते हैं। जो डॉक्टरी थर्मामीटर है वो कैसा आपका होता है। रखा था अभी जो हमने देखा जो ताप, ए, इसमें आपने गर्म पानी था या आपका ठंडा पानी था, और तीसरे में क्या था, गुनगुना आपने पानी रखा था, यानी ना तो ज़्यादा ठंडा था ना गर्म था। तो इसमें ये दोनों हाथ है और इसमें ये आप इसने अलग अलग अपने हाथ जो डाले हुए हैं, तो ये आपका होगा। अब नेक्स्ट हमें देखना था थर्मामीटर। अब अगला तो है जो हमारा है थर्मामीटर। तो देखिए ये आपका थर्मामीटर, ये डॉक्टरी जो थर्मामीटर हो ये आपके अपने घर में भी देखा होगा या फिर जब आप डॉक्टर के यहाँ जाते हो, डॉक्टर के यहाँ तो आपने ऑब्वियसली इसको देखा होगा। तो ये आपका डॉक्टरी थर्मामीटर होता है। यहाँ पर देखिए ये आपका क्या है, डॉक्टरी थर्मामीटर है जो मेजर कर रहा है क्या, टेम्परेचर आपका मेजर करता है। जब बुखार आपका चढ़ता है तो उसे टेम्परेचर को चेक करने के लिए ये आपका थर्मामीटर होता है। तो इसमें कितना सैंतीस डिग्री आपका दिखाया हुआ है। चलिए आगे चलते हैं। अब आपका नेक्स्ट जो पॉइंट आता है अब हमारा डॉक्टरी थर्मामीटर। अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। डॉक्टरी थर्मामीटर होता कैसा है, ये आपने फिगर देख ली। अब इसके बारे में जानते हैं कि डॉक्टरी थर्मामीटर है क्या।
चलिए डॉक्टरी थर्मामीटर का पहला पॉइंट आता है इसमें कि डॉक्टरी थर्मामीटर एक लंबी बारीक तथा एक समान व्यास की कांच की नली होती है। जैसे कि आपने अभी पिक्चर में देखा, जो पिक्चर आपको दिखाई गई कि जो जो <clears throat> जो टेम्परेचर यानी जो बुखार को नापता है या फिर जो टेम्परेचर को नापने वाला क्या था, एक कांच का यानी एक लंबी सी ए बारीक और एक समान व्यास की क्या थी, कांच की एक नली देखी थी आपने। इसके एक सिरे पर एक बल्ब होता है, तो इसके एक जो सिरा है उस पर क्या होता है, बल्ब आपका होता है। बल्ब में पारा भरा होता है। जो बल्ब था उसमें क्या भरा था, पारा भरा हुआ था। बल्ब के बाहर नली में पारे की एक पतली चमकीली धारी देखी जा सकती है। तो इसमें आपने पतली सी धारी भी आपने देखी, पतली सी क्या देखी, जो बाहर नली में पारे की पारा जो था इसकी पतली सी चमकीली सी धारी देखी। आगे है अगला पॉइंट, पारे की यह धारा जो धारी थी आपको दिखाई ना दे तो थर्मामीटर को थोड़ा सा घुमाइए जब तक कि आपको उसमें धारी दिखाई ना दे। अगर बाय चांस ऐसा हो जाता है कि जो थर्मामीटर आपका होता है तो थर्मामीटर में अगर आपको वो धारी नहीं दिखाई देती तो आपको क्या करना है, थोड़ी सी देर आपको रुकना है या फिर उसको घुमाना है। तो घुमाने के बाद जब तक आपको वो धारी ना दिख जाए तब तक आपको क्या करना है, आराम से रहना है। और जब वो दिख जाए तो थर्मामीटर पर आपको ताप मापने का एक मापक्रम स्केल भी दिखाई देगा। तो थर्मामीटर जो थर्मामीटर है उस पर क्या है, आपको एक स्केल जो आपका स्केल होता है स्केल टाइप का, यानी इस पर क्या टेम्परेचर की जो डिजिट होती है, जो संख्या है वो भी आपको, नंबर जो है वो भी आपको लिखे हुए दिखाई देंगे। उपयोग किए जाने वाला यह मापक्रम सेल्सियस स्केल है जिसे डिग्री सेल्सियस द्वारा दर्शाते हैं। तो ये क्या है, जिसमें आप जो अपना फीवर है, जो टेम्परेचर है वो आप मापते हो, तो इसे सेल्सियस स्केल में आपका ये मापक्रम कैसा है, सेल्सियस स्केल है, जिसे किससे डिनोट किया जाता है, इसको जो डिनोट किया जाता है वो डिग्री सेल्सियस में डिनोट किया जाता है। जैसे आपका जो टेम्परेचर है वो कितना है, thirty seven degree Celsius, forty eight degree Celsius, तो इसे सेल्सियस में डिनोट किया जाता है। आता है अगला, डॉक्टर थर्मामीटर से हम 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस तक के ताप को ही ताप ही माप सकते हैं। तो इसमें दिखाया गया है आपका जो डॉक्टर, इसमें आपका जो द्वारा, तो इसमें जो डॉक्टर थर्मामीटर होता है, जो डॉक्टर का थर्मामीटर होता है, तो इसमें हम 35 डिग्री सेल्सियस से लेकर 42 डिग्री सेल्सियस तक के ही ताप को मापते हैं। अब आता है नोट में कि भारत में, जो भारत है, इंडिया है, इसमें हमने सेल्सियस स्केल को अपनाया। किसे, जो सेल्सियस स्केल है उसको अपनाया है, एक्सेप्ट किया है और हमें इसी स्केल का उपयोग करना चाहिए। दूसरा मापक्रम फ़ारेनहाइट स्केल है जिसका परिसर चौरानवे से 108 डिग्री तक है, इसे पहले प्रयोग किया जाता था। तो अब जो दूसरा मापक्रम, जो दूसरा टेम्परेचर नापने वाला जो आता था पहले के टाइम पर, वो आता था फ़ारेनहाइट स्केल, जिसे डिग्री फ़ारेनहाइट में आपका जो था डिनोट किया जाता था, जिसका परिसर क्या रहता था, चौरानवे से लेके 108 डिग्री तक रहता था। इसे हम पहले यूज़ करते थे, तो इसका जो यूज़ था वो पहले किया जाता था। अब आता है अगला पॉइंट, थर्मामीटर से ताप मापना। तो थर्मामीटर से ताप मापते कैसे है, तो थर्मामीटर से ताप मापने के बारे में जानते हैं।
पहला पॉइंट इसमें आता है, थर्मामीटर को कैसे पढ़ा जाता है। जो थर्मामीटर है उसको कैसे पढ़ा जाता है। सबसे पहले इसके किन्हीं दो क्रमागत एक के बाद एक बड़े चिन्हों द्वारा निरूपित ताप के अंतर को आपको नोट करना है। तो इसमें जो दो संख्या के बीच में जो गैप है, दो चिन्ह रहते हैं, वो आपको अंतर उनका नापना है और वो अपनी नोटबुक में आपको लिखना है। इन दो चिन्हों के बीच भागों की संख्या छोटे चिन्हों द्वारा दर्शाए गए को नोट आपको करना है। आगे आता है नेक्स्ट पॉइंट, मान लीजिए दो बड़े चिन्हों के बीच एक डिग्री का अंतर। आपको सपोज कर लीजिए कि जो दो बड़े चिन्ह हैं उनके बीच में जो डिफरेंस आ रहा है, जो अंतर आ रहा है, वो एक डिग्री का है तथा इन चिन्हों के बीच पांच भाग है। तो इन चिन्हों के बीच क्या है, जो बीच में जो बीच आ रहा है यानी कितना, पांच भाग, इसमें पांच पार्ट आ रहे हैं। तब एक छोटे भाग का मान एक बटे पाँच डिग्री सेल्सियस अर्थात zero point two degree degree Celsius आपका होगा। उपयोग करने से पहले थर्मामीटर को अच्छी प्रकार धो लीजिए। तो उपयोग करने से पहले जब आप उसका जो टेम्परेचर है आप नाप रहे हो तो उससे पहले क्या करना है, आपको जो थर्मामीटर आपने लिया है बुखार नापने के लिए, तो उससे पहले आपको थर्मामीटर धो लेना है। धोने के लिए किसी पूतिरोधी रोगाणुरोधक घोल का उपयोग करना सुरक्षित रहता है। तो धोने के लिए क्या होता है, एक पूतिरोधी जो घोल होता है उसका यूज़ आपको करना है, उसी में आपको ये दो थर्मामीटर होता है वो आपको धोना है, then आपको यूज़ करना होता है। अब इसे अपने हाथ में कसकर पकड़िए और कुछ झटके दीजिए। फिर क्या करना है, आपको इसे अपने हाथ से आपको पकड़ना है। पकड़ने जैसे आप स्टिक देखते हो, स्टिक होती है तो स्टिक को जब मारते हैं, मारने के लिए क्या अपने हाथ में पकड़ते हैं, फिर उसको क्या करते हैं, जैसे बच्चे के मारते हैं तो झटक झटक के इस तरह मारते हैं, तो उसी तरह आपको ये क्या करना है, ये स्टिक जो होती है, ये थर्मामीटर आपको अपने हाथ में कसकर पकड़ना है। Then आपके इसमें क्या, जैसे इंक आपके होते हैं, जो साई वाले पेन होते थे तो जब वो चलना बंद हो जाते तो आप ऐसे छिड़काव करते हो, तो उसी तरह क्या करना है आपको थर्मामीटर के साथ भी आपको छिड़काव की तरह इसमें झटके मारने हैं। झटके देने से पारे का तल नीचे आ जाता है। जो झटके देते हो तो झटके देने से क्या होता है, जो पारे का तल होता है वो नीचे आ जाता है। ऐसे आपने जेल पेन जब आप यूज़ करते हो, जेल पेन से आप काम करते हो तो जेल पेन क्या करता है, सर्दी के टाइम पर जल्द जो सर्दी के टाइम पर क्या होता है, जो पेन होता है अगर काफ़ी टाइम से आपने उन्हें यूज़ नहीं किया तो पेन जो होते थे बंद आपका हो जाते थे। तो उसमें क्या करते हो आप, जब पेन यूज़ करना बंद कर देता है यानी पेन चलता नहीं है, तो उस टाइम पर आप क्या करते हो, पेन के साथ भी आप छिड़काव करते हो, पेन को भी इस तरह आप छिड़काव देते हो, यानी पेन को भी छिड़काव देते हो, झटका देते हो, तो उसी तरह आपको थर्मामीटर के साथ आपको करना है। तो सुनिश्चित सुनिश्चित कीजिए कि यह 35 डिग्री सेल्सियस से नीचे आ गया। तो आपको ये भी सुनिश्चित करना है, ये भी निश्चित करना है कि जो पारा है वो 35 डिग्री, जो तल है पारे का जो तल है वो 35 डिग्री सेल्सियस से नीचे की ओर आ गया है। अब आता है अगला पॉइंट, अब थर्मामीटर के बल्ब को अपनी जीभ के नीचे रखिए। तो थर्मामीटर का जो बल्ब होता है, जो आगे की नोक की इसमें बात की गई है, जो आगे इसमें सिरा होता है उसको आपको अपनी जीभ के नीचे रखना होता है। कुछ देखिए कुछ थर्मामीटर आपके जीभ के नीचे रखा होता है और जो कुछ अपने जो थर्मामीटर होता है वो आपके ये आपका हो गया। तो थर्मामीटर क्या होता है, जीभ के नीचे यानी टंग जो आपकी होती है जीभ, उसके नीचे रखा जाता है। एक मिनट के पश्चात थर्मामीटर को बाहर निकालें और उसका पाठ्यांक नोट कीजिए। फिर क्या करना है आपको, एक मीटर जो आपने एक मिनट तक जो जीभ के नीचे आपने थर्मामीटर आपने लगाए रखा रखा उसके बाद आपको वो निकाल देना है और उसकी जो जो उसकी आती है यानी उसकी जो है ये आपको नोट करने है। जो संख्या आएगी, जो ताप का जो मेजर आपका आएगा वो आपको क्या करना है, नोट करना है। यह आपके शरीर का ताप है, यह आपकी जो बॉडी है उसका टेम्परेचर होगा। ताप को सदैव इसका मात्रक डिग्री सेल्सियस के साथ व्यक्त करना है। तो जो भी आपका टेम्परेचर आता है वो उसे आपको जो नोट करना है, उसे यानी आपको जो बोलना है वो डिग्री सेल्सियस के साथ ही उसको रिप्रेजेंट करना होगा। अगर आपका थर्टी फाइव है तो thirty five degree Celsius, thirty seven है तो thirty seven degree Celsius, forty two है तो फोर्टी टू डिग्री सेल्सियस। तो इसी तरह आपको डिग्री सेल्सियस उसमें आपको जितने भी आपका टेम्परेचर आपका दिखा रहा है तो उसके आगे आपको क्या ऐड कर देना है, डिग्री सेल्सियस आपको ऐड कर देना है। आपने अपने शरीर का ताप कितना नोट किया, जो आपकी बॉडी का जो ताप है आपने वो कितना नोट किया है, ये इसमें पूछा गया है। चलिए पहला पॉइंट है मानव शरीर का सामान्य जो ताप है, मानव शरीर जो हमारी ह्यूमन बॉडी है उसका जो सामान्य ताप होता है, सामान्य जो ताप है, नॉर्मल जो टेम्परेचर होता है, जनरली जो टेम्परेचर है वो 37 डिग्री सेल्सियस है। ध्यान दीजिए कि जो ताप है उसके मात्रक के साथ व्यक्त किया गया है। जो ध्यान आपको देना है कि जो ताप है वो उसके मात्रक यानी डिग्री सेल्सियस के साथ आपका यूज किया गया, 37 डिग्री सेल्सियस में बोला गया है। तो वही इसमें बात की गई है कि जब आप टेम्परेचर की जो यूनिट आते हैं, टेम्परेचर की जो संख्या है उसके आपको डिग्री सेल्सियस के साथ ही आपको नोट करना है। आगे आता है अगला पॉइंट, पहेली। पहेली ने अपने शरीर का ताप मापा। जो पहेली है उसने अपने जो शरीर है, उसकी जो बॉडी है उसका ताप उसने मापा। वह चिंतित हो गई। वो क्या हो गई, चिंतित हो गई, क्योंकि यह ठीक सैंतीस डिग्री सेल्सियस नहीं था। तो क्योंकि जो ये ताप आया, उसका जो टेम्परेचर आया बॉडी का, वो थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस नहीं था, उससे कम होगा या ज़्यादा होगा। आइए पहेली को विश्वास दिलाए कि उसके साथ डॉक्टरी थर्मामीटर की सहायता से अपने कुछ मित्रों या कम से कम दस के शरीर का ताप मापिए। चलिए अब अगला पॉइंट है, क्या प्रत्येक विद्यार्थी के शरीर का ताप सैंतीस डिग्री सेल्सियस है? तो जो प्रत्येक जो विद्यार्थी है उसके जो शरीर का ताप होता है वो सैंतीस डिग्री सेल्सियस ही होता है। ऑप्शन पहला पॉइंट है, यह आवश्यक नहीं कि प्रत्येक व्यक्ति का सामान्य ताप सैंतीस डिग्री सेल्सियस हो, यह कुछ अधिक अथवा कुछ कम भी हो सकता है। तो ये कम ज़्यादा आपका हो सकता है, ये नहीं कि सभी का थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस ही हो, इसमें आपका कुछ घट सकता है या बढ़ भी सकता है। तो सबकी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो डिफरेंट डिफरेंट आपका होता है, सभी का सेम आपका नहीं मिलने वाला। अगला पॉइंट है, वास्तव में जिसे हम सामान्य ताप यानी नॉर्मल टेम्परेचर कहते हैं, वह स्वस्थ व्यक्तियों के विशाल समूह के शरीर का औसत है। तो जिसे हम रियलिटी में क्या, जो रियलिटी है, रियलिटी यह है कि जो नॉर्मल टेम्परेचर यानी जो जनरली जो टेम्परेचर आपका माना जाता है, नॉर्मल टेम्परेचर जिसे हम कहते हैं, तो वो जो है वो एक स्वस्थ व्यक्ति यानी जो हेल्थी जो पर्सन है उसका एक ग्रुप है। तो उसके ग्रुप में जो आपका जो ग्रुप है, तो ग्रुप में जितने भी बॉडी होगी, जितने भी व्यक्ति होंगे, उनके शरीर का, उनकी जो बॉडी है उनका औसत यानी एक एवरेज टेम्परेचर निकाला हुआ है, तो उसी के बिहाफ पर आपका ये रखा गया है, यानी इसे नॉर्मल टेम्परेचर बोलते हैं। लेकिन सभी की बॉडी का इसमें क्या घट बढ़ सकता है, आपका ज़रूरी नहीं, एक दो जो डिजिट होती है वो आगे पीछे आपकी हो जाती है, कम या ज़्यादा आपका हो सकता है, ये नहीं कि सभी का 37 डिग्री सेल्सियस ही आपको मिलने वाला है। अगला पॉइंट है, डॉक्टरी थर्मामीटर को केवल मानव शरीर का ताप मापने के लिए ही डिजाइन किया गया है। जो डॉक्टरी थर्मामीटर आपने देखा जो ग्लास टाइप का था आपका, तो इसमें जो डॉक्टरी थर्मामीटर होता है सिर्फ ये बॉडी टेम्परेचर के लिए ही आपका होता है, यानी मानव का जो ये भी आपका क्या है, जो ह्यूमन बीइंग है, ह्यूमन का जो मानव है उन्हीं की बॉडी का टेम्परेचर ये मापता है, अदरवाइज जो चीज़ें हैं उनका टेम्परेचर नहीं नापेगा। मानव शरीर का ताप सामान्यतः जो मानव शरीर है, ह्यूमन बीइंग जो है, मानव की जो बॉडी है, ह्यूमन बॉडी जो है, उनका जो एवरेज यानी नॉर्मल जो टेम्परेचर रहता है वो 35 डिग्री सेल्सियस से लेकर 42 डिग्री सेल्सियस तक रहता।
हाँ कोई है ना दे दे।
मानव शरीर का जो ताप है वो सामान्यतः यानी जनरली कितना रहता है, 35 डिग्री सेल्सियस से लेके कम और 42 डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं होता। तो इसमें बताया गया है कि जो ताप होता है मानव शरीर का, यानी इसमें 35 डिग्री सेल्सियस से लेकर 42 डिग्री सेल्सियस तक होता है। 37 जो आपका एवरेज रखा गया है, तो इसमें 35 से लेकर 42 तक टेम्परेचर होता है, इससे कम या ज़्यादा नहीं होता, ये इसमें बताया गया है। अगला पॉइंट है, यही कारण है कि इस थर्मामीटर का प्रेशर 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस आपका होता है। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है, डॉक्टरी थर्मामीटर उपयोग करने के लिए आवश्यक सावधानियां। तो डॉक्टरी थर्मामीटर जब हम यूज़ करते हैं उसके लिए कुछ केयरफुल यानी केयर, इसमें आपका जो आवश्यक जो सावधानियां होती है केयरफुल रहने के लिए जो नीड है वो क्या क्या आपकी होती है उसके बारे में इंपॉर्टेंट आपका है, क्योंकि जो थर्मामीटर जो डॉक्टर वाला है ये आपके घरों में भी आपको पाने वाला है, आपके घर में भी ये थर्मामीटर होता है। चलिए इससे जुड़ी जो कुछ चीज़ें हैं जो इम्पोर्टेंट आपके लिए है, जिसके लिए यानी इसे यूज़ करने के लिए क्या क्या आवश्यक होता है उसके बारे में इसमें जानते हैं। पहला पॉइंट आता है, थर्मामीटर को उपयोग से पहले और उपयोग के पश्चात धोना चाहिए। सबसे पहला पॉइंट है, जब भी आप थर्मामीटर यूज़ करो तो जब आप यूज़ कर रहे हो उससे पहले भी आपको धोना है। जब आपने यूज़ कर लिया टेम्परेचर, बॉडी का जो टेम्परेचर है वो आपने माप लिया, मेज़र कर लिया, then उसके बाद भी आपको जो थर्मामीटर है वो आपको धोकर ही आपको रखना है। तो पहले भी और बाद में भी, जैसे आप खाना खाने से पहले हाथ धोते हो और खाना खाने के बाद भी आप हाथ धोते हो, तो उसी तरह आपको जो थर्मामीटर है उसी तरह आपको थर्मामीटर का यूज़ करना है कि पहले भी आपको वो धोना है, वॉश करना है, then आपको क्या करना है, बाद में भी आपको जो वॉश है वो करना है, धोना है, तभी आप उसको यूज़ कर सकते हो।
अगला पॉइंट है, धोने के लिए किसी प्रतिरोधी, धोना भी कैसे है, जो एंटीसेप्टिक घोल है उसका उपयोग अच्छा रहता है। तो एंटीसेप्टिक जो घोल होता है उसी से आपको इसका यूज़ करना है। ऐसे नहीं कि जनरली जो नॉर्मल पानी होता है उसमें आपने धो दिया या फिर गर्म पानी में आपने धो दिया, उस तरह आपको इसे वॉश नहीं करना। जो एंटीसेप्टिक जो घोल होता है उसी में आपको इसे धोना होता है, पहले भी और बाद में भी। नेक्स्ट है, सुनिश्चित कीजिए कि उपयोग से पहले पारे का तल 35 डिग्री सेल्सियस से नीचे हो। तो ये भी आपको जानना है, ये भी आपको ध्यान रखना है कि जो पारे का तल है जब आप यूज़ कर रहे हो तो उससे पहले यानी उपयोग करने से पहले आपको ये भी ध्यान, ये भी चेक करना है कि जो थर्मामीटर आपका है, जो थर्मामीटर आप यूज़ कर रहे हो तो उसका जो पारे का जो तल है वो पैंतीस डिग्री सेल्सियस से नीचे ही होना चाहिए, उससे ऊपर नहीं होना चाहिए। तो जब आप मेज़र करते हो अपना टेम्परेचर बॉडी का तो उससे पहले आपको ये ध्यान रखना है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट है, थर्मामीटर को पढ़ते समय पारे का तल दृष्टि रेखा के सीधा में होना चाहिए। तो जो थर्मामीटर आप पढ़ रहे हो यानी थर्मामीटर की जो रीडिंग आपकी आई है तो उसे पढ़ते समय आपको क्या करना है, जो पारे का जो तल होता है वो दृष्टि रेखी, जो दृष्टि रेखा होती है उसके सीध में होना चाहिए, दृष्टि रेखा के बिल्कुल सीध में आपका आना चाहिए। थर्मामीटर का सावधानी पूर्वक उपयोग कीजिए। जो थर्मामीटर है उसका आपको जो यूज़ करना है वो सावधानी पूर्वक आपको करना है। किसी कठोर वस्तु से टकराने पर यह टूट सकता है। जो थर्मामीटर आपने अभी पढ़ा कांच की तरह का आपका होता है, कांच का होता है, ग्लास टाइप का आपका होता है, तो ग्लास में वो होता है, अगर वो किसी कठोर यानी हार्ड चीज़ें से वो टकरा गया, हार्ड चीज़ों पे वो लग गया तो वो क्या हो गया, टूट जाएगा। तो उसका भी आपको ध्यान रखना है कि जो थर्मामीटर है वो किसी कठोर चीज़ से ना टकराए, जिससे वो सेफली आपका रह सके। अगला पॉइंट है, थर्मामीटर का उपयोग करते समय इसे बल्ब से नहीं पकड़ना चाहिए। जब आप थर्मामीटर का जो यूज़ करते हो तो उस टाइम पर आपका जो उसके थर्मामीटर के साइड में, तो थर्मामीटर के जो स्टार्टिंग जो पॉइंट है वहाँ पर क्या होता है, एक बल्ब सा आपका होता है, तो उस बल्ब की तरफ से भी आपको ये नहीं पकड़ना चाहिए। तो ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए। जो नुकीली सी आपकी एक आगे जो पॉइंट सा होता है, टिप होती है उसकी थर्मामीटर की स्टार्टिंग में, जैसे आपकी पेन की होती है जिसमें से आपका जो सिक्का आपका होता है तो वो आपका निकलता है, तो वो उस उस जगह को आपको नहीं छूना। इसी तरह का आपका थर्मामीटर में होता है, तो उस बल्ब को आपको यूज़ नहीं करना, उस बल्ब की तरफ से आपको नहीं पकड़ना है, दूसरी साइड से यानी बैक साइड से आपको पकड़ना होता है। अब आता है अगला पॉइंट, चेतावनी। जो चेतावनी है, चेतावनी इसमें क्या दी गई है, डॉक्टरी थर्मामीटर का उपयोग मानव शरीर का ताप मापने को छोड़कर किसी अन्य वस्तु का ताप मापने के लिए कभी मत कीजिए। तो आपके लिए चेतावनी दी गई है, एक जो चेतावनी है अलर्ट रहने के लिए, यानी क्या दिया गया आपको, जो चेतावनी है, सावधानी आपको क्या बरतनी है कि जो डॉक्टरी थर्मामीटर आपका होता है, जिस टेम्परेचर जो थर्मामीटर आपका है जिससे आप अपनी बॉडी का टेम्परेचर नापते हो, तो वो थर्मामीटर का यूज़ आपको किसी और चीज़ का ताप मापने के लिए आप कभी मत करना। थर्मामीटर को धूप तथा आग के पास रखने से भी आपको बचाना है। जो थर्मामीटर आप यूज़ कर रहे हो तो उसे ना तो आपको धूप में रखना है और ना ही आपको आग के पास वो रखना है, ऐसा करने से यह टूट सकता है। तो क्योंकि ये कांच का बना होता है तो ऐसा करने से यह आपका टूट जाएगा। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट, प्रयोगशाला तापमापी।
प्रयोगशाला तापमापी में क्या है, यानी हम अन्य वस्तु के ताप कैसे मापे, यानी ये तो हो गया ह्यूमन बीइंग का, यानी ह्यूमन का जो टेम्परेचर है वो थर्मामीटर से नापता है। अगर हमें किसी अदर चीज़ का जो टेम्परेचर है वो नापना है तो वो किस तरह आप नाप सकते हैं उसके बारे में जानने वाले हैं। पहला पॉइंट है इसमें, इसके लिए अन्य तापमापी काम में लाता है। तो इसके लिए क्या होता है, जो अन्य तापमापी होता है जिससे टेम्परेचर नापा जाता है वो काम में लाया जाता है। ऐसा ही एक तापमापी प्रयोगशाला तापमापी है। तो ऐसा ही एक क्या होता है, प्रयोगशाला तापमापी आपका होता है। तो चलिए प्रयोगशाला तापमापी में इसमें पढ़ते हैं कि प्रयोगशाला तापमापी कैसा होता है। पहला पॉइंट आता है इसमें, आपके अध्यापक इस तापमापी को आपको दिखाएंगे। जो आपके टीचर होते हैं, जिस क्लास में, जिस स्कूल में आप पढ़ रहे हो, तो वहाँ पर जो टीचर आपको चैप्टर पढ़ाएगा वो इसको आपको दिखाएगा। इसे ध्यान से देखें तथा इससे मापे जा सकने वाले अधिकतम तथा न्यूनतम ताप को आपको नोट करना है। जो मैक्सिमम है और जो मिनिमम है, दोनों टेम्परेचर आपको नापने नापने के बाद वो लिखना है। प्रयोगशाला तापमापी का प्रेशर प्राय दस डिग्री से सेल्सियस से लेकर एक सौ दस डिग्री सेल्सियस होता है। जो प्रयोगशाला तापमापी का जो प्रेशर होता है वो कितना होता है, लगभग अप्रोक्स आपका 10 डिग्री सेल्सियस से लेकर 110 डिग्री सेल्सियस आपका होता है। और जो अभी आपने थर्मामीटर ह्यूमन बीइंग के लिए आपने पढ़ा, जिससे ह्यूमन बीइंग की जो बॉडी का टेम्परेचर नापा जाता है उसका था 35 डिग्री सेल्सियस से लेकर 42 डिग्री सेल्सियस, 37 डिग्री सेल्सियस जो टेम्परेचर आपने देखा, ये एक नॉर्मल टेम्परेचर आपका लिया गया है। अगला टॉपिक है, जैसे आपने डॉक्टरी थर्मामीटर में किया था, जैसे आपने डॉक्टरी थर्मामीटर आपने देखा, ठीक उसी प्रकार इस तापमापी के भी किसी सबसे छोटे भाग द्वारा दर्शाए जाने वाले ताप का मान आपको ज्ञात करना है। जैसे तापमापी द्वारा दर्शाए गए ताप को ठीक ठीक पढ़ाने के लिए आपको ताप के इस मान की आवश्यकता होगी। जो ताप का आपने मान देखा 10 डिग्री सेल्सियस से लेकर 110 डिग्री सेल्सियस है, तो इसका आपको ध्यान रखना है। अगला पॉइंट आता है नोट में, जो नोट है, विभिन्न परियोजनाओं के लिए विभिन्न प्रकार के तापमापी उपयोग किए जाते हैं। तो विभिन्न परियोजनाओं के लिए क्या होता है, विभिन्न प्रकार के जो तापमापी हो वो यूज़ किए जाते हैं, उपयोग उनका किया जाता है। मौसम की रिपोर्ट में दिए गए अधिकतम तथा न्यूनतम तापों की जानकारी देने के लिए अधिकतम न्यूनतम तापमापी का उपयोग किया जाता है। तो जब मौसम जो आपका है, यानी मानसून की जब रिपोर्ट दी जाती है, मानसून को जब चेक करते हैं, उसकी जब उसके बाद जो रिपोर्ट तैयार होती है वो भी अधिकतम तथा न्यूनतम जो टेम्परेचर होता है उसकी जानकारी देने के लिए ज़्यादातर अधिकतम और न्यूनतम तापमापी का ही उपयोग किया जाता है। अब आता है अगला पॉइंट, प्रयोगशाला तापमापी द्वारा जल का ताप मापना। तो प्रयोगशाला जो तापमापी आपने देखी उसकी पिक्चर देख लेते हैं एक बार, then आप देखेंगे कि जल का ताप कैसे मापा जाता है।
देखिए ये आपको दिख रहा है, इस तरह का आपका होता है प्रयोगशाला जो तापमापी होता है, इस तरह का आपको दिखाई देगा। ये येलो कलर का जैसे आप देख रहे हो तो इसमें जो वो दिखाई जाते हैं, देखिए यहाँ पर लिखा भी है कि प्रयोगशाला तापमापी द्वारा जल का ताप माप रहे हैं। तो इसमें क्या प्रयोगशाला तापमापी डालकर जल का जो तापमान है, ताप इसमें मेजर कर रहे हैं, माप रहे हैं। ये आपका होता है प्रयोगशाला तापमापी। चलिए अब नेक्स्ट जो पॉइंट था हमारा, नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं अपने। चलिए नेक्स्ट टॉपिक था हमारा कि प्रयोगशाला तापमापी द्वारा जो जल का ताप मापना। तो जल का ताप कैसे नापते हैं? किसी बीकर अथवा मग में नल का थोड़ा सा जल लीजिए। तो किसी जो बीकर होता है या फिर जो मग है उसमें नल का, यानी जो नल आपका होता है घर में जो आपके नल लगे होते हैं, हेडपम्प जो है उसका आपको थोड़ा सा जल लेना है, थोड़ी सी क्वांटिटी में वाटर लेना है। तापमापी को जल में इस प्रकार डुबोइए। तो तापमापी जो है उसको आपको इस तरह जल में डुबाना है कि उसका बल्ब तो जल में डूबा रहे। तो उसका जो बल्ब है यानी जो टिप आपकी होती है वो क्या होती है, जल में डूबी रहनी चाहिए, लेकिन वह बर्तन की तली अथवा दीवारों को स्पर्श ना करे। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि जो आपका जो तापमापी यानी प्रयोगशाला जो तापमापी आपने ले, जो तापमापी आप ले रहे हो तो वो इस तरह आपको रखना है कि उसकी जो तली है यानी वो पानी में डूबा रहना चाहिए, जल में डूबा रहना चाहिए, लेकिन जो वो बर्तन की जो तली होती है या दीवारों को स्पर्श ना करे। ये भी आपको यानी वो बर्तन की तली जो नीचे की ओर है यानी बर्तन के नीचे भी वो नहीं रहना चाहिए, यानी टकरा जो तली है उससे भी टच नहीं होना चाहिए। और साथ साथ जो उसके साइड में जो बर्तन होता है तो बर्तन की जो साइड है, दीवार जो होती है बर्तन की, वहाँ पर भी वो टच नहीं होना चाहिए। तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। तापमापी को जल में ऊर्ध्वाधर रखते हुए उसमें पारे के तल की गति को आपको देखना है। अब आता है अगला, तब तब तक प्रतीक्षा कीजिए, तब तक आपको वेट करना है जब तक कि नली में पारे का तल स्थिर ना हो, तब तक आपको वेट करना है जब तक जो नली है उसमें पारे का जो तल है, पारे का यानी नली जो है उसमें पारे का तल क्या हो, स्थिर ना हो जाए। तापमापी का पाठ्यांक आपको नोट करना है, यह है इस जल इस समय जल का ताप है। तो तापमापी का जो पाठ्यांक है वो आपको नोट करना है कि यह इस समय का क्या है, जल का ताप आपका था। अब आता है प्रयोगशाला तापमापी। नेक्स्ट पॉइंट आता है प्रयोगशाला तापमापी। तो प्रयोगशाला तापमापी, चलिए अब इसमें प्रयोगशाला तापमापी पढ़ते हैं। तो पहला पॉइंट है प्रयोगशाला तापमापी का उपयोग करते समय डॉक्टरी थर्मामीटर का पाठ्यांक लेते समय बरती जाने वाली सभी सावधानियों के अतिरिक्त निम्नलिखित सावधानी भी बरती जानी चाहिए। तो जो आपने सावधानी जो देखी, जो आपने डॉक्टरी थर्मामीटर के लिए बोली गई थी कि उसे पहले भी धोना चाहिए, बाद में भी आपको धोना चाहिए, और वो भी एंटीसेप्टिक जो गोल होता है उसका यूज़ करना चाहिए। इसका जो पहले पारा का जो तल है वो आपको निश्चय जो उसमें दिया गया दस से एक सौ दस आपका दिया गया, इसमें पैंतीस डिग्री सेल्सियस से नीचे ही रहना चाहिए डॉक्टरी वाले में।
और दृष्टि, यह सब आपको ध्यान में रखते हुए इसका यूज़ करना है। आगे जो इससे उसके साथ साथ इसे और जो सावधानी रखनी है जो प्रयोगशाला तापमापी को यूज़ करते हुए वो देखते हैं। पहला पॉइंट है, तापमापी को ऊर्ध्वाधर रखना चाहिए, तिरछा नहीं। जो तापमापी है उसको क्या रखना है आपको, ऊर्ध्वाधर यानी सीधा आपको रखना है, ऊर्ध्वाधर आपको रखना है, सीधा रखना है, तिरछा आपको नहीं करना। तापमापी का बल्ब चारों ओर से उस पदार्थ से घिरा होना चाहिए जिसका ताप मापना है। तो जो जल का आप नाप रहे थे तो जल में का जो वाटर का जो लेवल आपने लिया था वो इतना लिया था कि जो उसका बल्ब था वो उसमें पूरी तरह क्या था, डूबा हुआ था, लेकिन ना तो उसकी तलगी को वो टच हो रहा था और ना ही जो साइड की जो उसकी वॉल होती है, दीवारें होती है, ना ही वो उसको टच कर पा रहा था। अगला पॉइंट है, बल्ब बर्तन की दीवारों से नहीं छूना चाहिए। जो बल्ब होता है वो बर्तन की जो वॉल, अभी जो आपको बताया कि जो वॉल है उनको भी टच नहीं होना चाहिए। अगला पॉइंट आता है नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट है, क्या प्रयोगशाला तापमापी द्वारा शरीर का ताप मापा जा सकता है? जो तो इसमें पूछा गया है जो प्रयोगशाला तापमापी के द्वारा जो शरीर का जो ताप होता है, बॉडी का जो टेम्परेचर है वो भी मापा जा सकता है। चलिए इसमें देखते हैं, किसी बीकर या मग में क्या लेना आपको, थोड़ा गर्म जल आपको लेना है। तो किसी बीकर या मग जो आपने लिया उसमें थोड़ा सा गर्म जल आपको लेना है, गर्म वाटर आपको लेना है। तापमापी के बल्ब को आपको डुबाना है। फिर क्या करना है, जो तापमापी का जो बल्ब है वो आपको जल में डुबाना है। पारे के तल के स्थिर होने तक प्रतीक्षा कीजिए। जब तक पारे का जो तल होता है वो स्थिर ना हो जाए, वो क्या ना हो जाए स्थिर, यानी एक जगह रुक ना जाए, तब तक आपको वेट करना है। जब पारे का तल स्थिर हो जाए, एक जगह पर रुक जाए, तो आप ताप जो है, टेम्परेचर जो है वो आप नोट कर सकते हो। अब तापमापी को जल से बाहर निकालें। फिर क्या करना है, जो आपने तापमापी लिया है वो आप जल से बाहर निकाल सकते हैं, जल से बाहर उसको निकाल कर देख सकते हैं। जैसे ही तापमापी को जल से बाहर निकालते हैं, जैसे ही आपने जो तापमापी लिया वो जल से बाहर आपने निकाला तो पारे का तल गिरने लगता है। तो पारे का तल क्या होगा, वो गिरने स्टार्ट हो जाएगा। इसका अर्थ है कि किसी प्रयोगशाला तापमापी द्वारा ताप का पाठ्यांक भी नोट करना चाहिए जब उसका बल्ब जल या उस वस्तु में रखा है जिसका ताप मापना है। स्मरण कीजिए, याद आपको करना है कि अपने शरीर का ताप मापते समय आपको पाठ्यांक नोट करने के लिए थर्मामीटर को मुंह से बाहर निकालना पड़ता है। लेकिन जब आप जो अपनी बॉडी का टेम्परेचर आप नापते हो, यानी जब आप फीवर चेक कराते हो या फिर जो अपनी बॉडी का टेम्परेचर आप नापते हो, तो मेजर करने के लिए क्या करते हो, जब आप जीभ के नीचे, जीभ जो आपका मुँह है यानी मुँह में जीभ आपकी है, तो जीभ के नीचे जब आप थर्मामीटर का जो बल्ब है वो रखते हो, थर्मामीटर को लगाते हो, तो उसके बाद क्या है, जब आपको टेम्परेचर देखना होता है तो आपको वो मुंह से बाहर निकालना होता है। लेकिन जो प्रयोगशाला तापमापी में आपने देखा ये बर्तन से बाहर निकलते हैं, यानी जिस भी वस्तु का आपको टेम्परेचर मेजर करना है उसके बाद जैसे ही आप निकालोगे तो उसका टेम्परेचर क्या हो जाता है, लो हो जाता है, टेम्परेचर आपको नहीं दिखाई देगा, यानी तो बाहर निकलते तो ये उसमें सूटेबल आपका नहीं है, तो बॉडी टेम्परेचर तापमापी नोट नहीं कर पाएगा। तो डॉक्टरी थर्मामीटर जो है बॉडी टेम्परेचर के लिए होगा, और जो अदर चीज़ों का हमें टेम्परेचर नापना है उसके लिए हम प्रयोगशाला तापमापी का यूज़ कर सकते हैं।
जैसे क्या तब आप प्रयोगशाला तापमापी को अपने शरीर का ताप मापने के लिए उपयोग कर सकते हैं? स्पष्ट है कि प्रयोगशाला तापमापी का उपयोग इस प्रयोजन के लिए सुविधाजनक नहीं है। तो ये क्या है, यानी बॉडी टेम्परेचर के लिए आपके लिए सही नहीं है। बॉडी टेम्परेचर इससे आप मेजर नहीं कर पाओगे। तो बॉडी टेम्परेचर का थर्मामीटर आपका डॉक्टरी थर्मामीटर होता है, जो अभी आपने ग्लास वाला देखा था, जिसका जो प्रेशर आपने देखा था पैंतीस डिग्री सेल्सियस से लेकर बयालीस डिग्री सेल्सियस तक आपका होता है। एवरेज जो नॉर्मल टेम्परेचर उसमें रखा गया है वो फोर्टी नॉर्मल टेम्परेचर था थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। इसको डिनोट करने के लिए डिग्री सेल्सियस लगाना जरूरी है। डिग्री सेल्सियस में हम बॉडी का जो टेम्परेचर है वो अपना देखते हैं। जो ये आपने प्रयोगशाला थर्मामीटर में आपने देखा कि इसका जो अदर वस्तु का आपको जो अदर चीज़ है उसका टेम्परेचर अगर आपको नापना है तो उसका प्रयोगशाला तापमान में आप, आप मेजर करोगे, जिसका जो लेवल था, ये आपको जो प्रेशर बताया गया था वो दस डिग्री सेल्सियस से लेकर एक सौ दस डिग्री सेल्सियस था। जब हम मौसम विभाग जो रिपोर्ट देता है तो वो भी न्यूनतम और अधिकतम में ही अपनी देता है। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट कि डॉक्टरी थर्मामीटर को मुंह से बाहर निकाल लेने पर पारे का तल नीचे या ऊपर क्यों नहीं जाता। अब इसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। क्वेश्चन है कि जो डॉक्टरी थर्मामीटर है जिससे आप बॉडी का टेम्परेचर नापते हो, तो जब आप उसे मुंह से बाहर निकाल लेते हो तो जो पारे का जो तल होता है वो ऊपर नीचे क्यों नहीं होता। तो इसका क्या कारण है कि वो ऊपर या नीचे नहीं होता, ना वो घटता ना बढ़ता, जितना उसने मेजर किया इतना ही वो रहता है। पहला पॉइंट है किसी डॉक्टरी थर्मामीटर का आपको फिर से क्या करना है, परीक्षण करना है, टेस्ट आपको करना है। आप बल्ब के पास कोई भी भंग किंक देखते हैं, जो बल्ब आपका है क्या है, जो बल्ब होता है उसके पास कोई भी भंग यानी किंक आप देखते हैं, किंक देखते हैं। डॉक्टरी थर्मामीटर में एक विभंग होता है। इसमें है कि डॉक्टरी थर्मामीटर में क्या होता है, विभंग आपका जो डॉक्टरी थर्मामीटर जो आपने थर्मामीटर देखा होगा तो उसमें एक विभंग आपका लगा होता है। विभंग का लाभ है यह पारे के तल को, जो विभंग का बेनिफिट क्या होता है, तो विभंग जो थर्मामीटर में ऐड किया जाता है, लगाया जाता है, वो इसी वजह से लगाया जाता है कि जो पारे का जो तल है वो नीचे ना गिरे, तो नीचे गिरने से वो रोकता है क्या, जो विभंग आपका होता है, तो विभंग ये रोकता है। तापमापी में पारे के प्रयोग के विषय में अनेक चिंताएं आपकी होती है। जो तापमापी में जो पारे का जो प्रयोग है उसके विषय में अनेक चिंताएं होती है। अब आता है अगला कि पारा एक विषाक्त पदार्थ है। पारा कैसा, जो पारा होता है वो एक विषाक्त पदार्थ है। और यदि तापमापी टूट जाए, यदि जो टेम्परेचर जो तापमापी होता है वो क्या हो जाए, टूट जाए, तो इसका निपटान अत्यंत कठिन है। तो उसका जो निपटान होता है वो अत्यंत क्या हो जाता है आपका, कठिन हो जाता है, डिफिकल्ट आपका हो जाता है। आजकल अंकीय तापमापी यानी डिजिटल थर्मामीटर उपलब्ध है जिनमें पारे का उपयोग नहीं होता। तो आजकल इस तरह के यानी टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ गई है, क्या हुआ, जो डिजिटल थर्मामीटर आपके अवेलेबल है, आपने देखा भी होगा जो अब डॉक्टर रखते हैं वो डिजिटल वाला थर्मामीटर रखते हैं। तो डिजिटल थर्मामीटर अब आपके आ चुके हैं जिसमें पारा होता ही नहीं, तो पारे का उसमें कोई यूज नहीं होता। चलिए अब इसमें देखते हैं सबसे यानी विभंग क्या होता है। विभंग इसमें जो विभंग का यानी किंक का इसमें जो यूज़ किया है, जो वर्ड इसमें आया है, तो विभंग होता क्या है, जो थर्मामीटर आपका होता है उसमें विभंग का क्या काम है, जो पारे का जो लेवल है उसे नीचे नहीं गिरने देता। तो वो कहाँ पर होता है उसकी फिगर के साथ इसे देखेंगे। चलिए देखिए ये आपने देखा होगा, इसे इसे बोला गया है विभंग। ये क्या है, डॉक्टरी थर्मामीटर में जो विभंग होता है ये आपका विभंग होता है। और ये आपका क्या है, जो आपका बार बार यानी बल्ब आपका, इसे बोला जाता है बल्ब, ये होता है बल्ब। और इसे क्या, ये आपका है विभंग, जिसे किंग आपका बोला गया है, जो पारे का जो लेवल है उसे गिरने नहीं देता। अब हम देख लेते हैं डिजिटल थर्मामीटर, जो डॉक्टर के पास अब रहने लगा है, डिजिटल थर्मामीटर आपका अवेलेबल है। तो डिजिटल थर्मामीटर कैसा दिखता है, तो डिजिटल जो थर्मामीटर है उसे देखते हैं कि डिजिटल थर्मामीटर कैसा आता है। देखिए ये आपका है डिजिटल थर्मामीटर, जो अब जो डॉक्टर रखते हैं ये डिजिटल वाला थर्मामीटर रखते हैं, जिसमें पारे का कोई यूज़ नहीं होता, पारे का इसमें कोई भी काम आपका नहीं होता। तो ये डिजिटल थर्मामीटर आपको मिल जाएगा डॉक्टरों के पास। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलते हैं। अब आएगा हमारा नेक्स्ट टॉपिक, ऊष्मा का स्थानांतरण। चलिए अगला जो टॉपिक है हमारा ऊष्मा का स्थानांतरण। तो ऊष्मा का स्थानांतरण में देखते हैं, इसमें आता है जब किसी बर्तन, जो जब हम किसी भी बर्तन को क्या करते हैं, किसी भी हमने बर्तन लिया तो उसको ज्वाला पर रखते हैं, उसका ज्वाला पर रखते हैं, उसको ज्वाला पर अगर हमने रख दिया तो वह तप्त हो जाता है। तो वह कैसा हो जाता है, तप्त हो जाता है। इसका कारण है कि ऊष्मा ज्वाला से बर्तन की ओर चली जाती है। चलिए जो डिजिटल आपका सबसे पहले आपने अभी जो डिजिटल टेम्परेचर वाला डिजिटल थर्मामीटर आपने देखा, तो ये क्या होता है, इसमें तार है, जो तापमान होता है इसमें अंक है तापमापी, जो कि आपका डिजिटल थर्मामीटर उपलब्ध, जिसमें क्या होता है पारे का आपका यूज नहीं होता, तो इसका निपटान अत्यंत अब आता है। अब आपका ऊष्मा के स्थानांतरण में जो था पहला, अब आपका नेक्स्ट टॉपिक है जब बर्तन को ज्वाला से हटा लेते हैं तो वह धीरे धीरे क्या हो जाता है, ठंडा आपका हो जाता है। जैसे आपने देखा होगा जब किसी बर्तन को हम रख देते हैं किस पर, यानी आँच पर, जो आपकी आग जली हुई होती है आग पर हम जब बर्तन रख देते हैं, जवा बर्तन को ज्वाला पर रखते हैं, आग पर रखते हैं, तो वह क्या हो जाता है, तप्त यानी गर्म आपका हो जाता है। इसका कारण है कि जो ऊष्मा है, ऊष्मा क्या है, जो ज्वाला से ऊष्मा जो है ज्वाला से बर्तन की ओर चली जाती है, जो आग है तो उससे किसकी ओर चलती है, यानी बर्तन की ओर चली जाती है, बर्तन को तप्त करती है, बर्तन को गर्म इसी वजह से वो करते हैं। तो जब बर्तन जो आपका है, जो बर्तन आपने रखा है तो बर्तन को ज्वाला से हटा लेते हैं। जब बर्तन आपने रखा है तो उसे जब आप ज्वाला से यानी आग से आप नीचे उतार लोगे तो वो धीरे धीरे क्या हो जाता है, ठंडा आपका हो जाता है। एज कंपेयर यानी चाय सभी पीते होगे, चाय का आप कंपेयर कर सकते हो। जब चाय आप बनाते हो तो चाय आपने आग के ऊपर, यानी चाय आप बना रहे हैं, बर्तन आपने आग के ऊपर रखा हुआ है और चाय आपकी बन रही है, then चाय जब आपका कंप्लीट प्रोसेस यानी चाय आपकी पूरी तरह तैयार है, तब आपने जो बर्तन है वो आग से आपने उतारा या फिर आपने गैस बंद कर दी, तो कुछ टाइम आप बाद देखोगे जो आपकी चाय बनी हुई थी वो क्या हो जाती है, ठंडी आपके हो जाते हैं, ठंडी चाय हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जो इसमें यही करता है बर्तन, यही कारण है, जो कारण आपको बताया गया है कि जो ऊष्मा है वो ज्वाला से बर्तन की ओर चली गई। जैसे ही आपने आग बंद करी तो उसका क्या होगा, वो ठंडी आपकी हो जाएगी, क्योंकि आग नहीं रहेगी, ऊष्मा नहीं रहेगी, तो बर्तन की ओर कैसे जाएगी, फिर वो ठंडी आपकी हो जाएगी। तो यही आपका कारण है कि जो ऊष्मा का स्थानांतरण आपका है।
नेक्स्ट टॉपिक आता है, यह ठंडा क्यों हो जाता है? यह जो ठंडा है वो क्यों हो जाता है? इसमें पूछा गया है कि ठंडा क्यों होता है। पहला पॉइंट है, ऊष्मा बर्तन से परिवेश की ओर स्थानांतरित हो जाते हैं। जो ऊष्मा है, जो गर्म ऊष्मा जो होती है वो बर्तन से परिवेश की ओर स्थानांतरित करती है, यानी चलती है। दोनों स्थितियों में ऊष्मा गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर प्रवाहित होती है। दोनों जो सिचुएशन आपने देखी, दोनों सिचुएशन में क्या होती है, जो ऊष्मा होती है वो गर्म वस्तु से ठंडी की ओर बढ़ती है, यानी गर्म से ठंडी की ओर वो प्रवाहित होती है, चलती है। वास्तव में इन रियलिटी ये होता है कि ऊष्मा सदैव गर्म वस्तु से अपेक्षाकृत ठंडी वस्तु की ओर प्रवाहित होती है। तो आपने सदैव देखा होगा कि गर्म वस्तु से वो किसकी ओर, ठंडी वस्तु की ओर चलती है। जैसे आपने आप कंपेयर कर सकते हैं, आपने गर्म चाय रखी और ठंडी चाय आपके पास है, जब आप गर्म चाय को ठंडी चाय में आप लगाओगे तो क्या होगा, जो चाय होगी वो क्या हो जाएगी आपकी, जो सदैव गर्म वस्तु से अपेक्षा, यानी गर्म से वो ठंडी, यानी जो चाय का जो लेवल है दोनों का सेम है, लेकिन आपने उसमें चाय जो होगी गर्म चाय भी आपने ठंडी में आपको मिला दी तो चाय आपकी ठंडी आपको चाय मिलेगी। चाय कैसी मिलेगी आपको, ठंडी वो चाय आपकी रह जाएगी, यानी इतनी गर्म आपकी, जितनी गर्म आपकी अलग अलग थी इतनी गर्म आपकी वो चाय नहीं रहने की, ठंडी चाय आपकी हो जाएगी। अब आता है नेक्स्ट टॉपिक, ऊष्मा किस प्रकार स्थानांतरित होती है। अगले टॉपिक में पूछा गया है कि जो ऊष्मा होती है वो किस प्रकार स्थानांतरित होती है, तो स्थानांतरित किस प्रकार हो जाएगी। पहला पॉइंट इसमें आपका एल्यूमिनियम या लोहे जैसे किसी धातु की एक छड़ अथवा चपटी पट्टी लीजिए। क्या करना है आपको, जो एल्यूमिनियम की, जो एल्यूमिनियम होता है या फिर लोहा जो है उसकी किसी भी धातु की एक छड़ आपको रखनी है या फिर चपटी पट्टी आपको लेनी है। जो पट्टी आपकी होती है वो आप ले सकते हैं। छड़ पर मोम के, जो छड़ है उस पर मोम के छोटे छोटे टुकड़े चिपकाइए। जो मोम आपका होता है, मोमबत्ती का मोम इसमें बताया गया है कि जो मोम है उसके छोटे छोटे जो टुकड़े हैं वो आपको चिपकाने हैं। जो आपने छड़ी ली है या जो चपटी पट्टी आपने ली है, या तो वो एल्यूमिनियम की आप रख सकते हो या फिर लोहे की आप ले सकते हो। ये टुकड़े लगभग समान दूरियों पर होने चाहिए। तो जो टुकड़ों के बीच का जो डिफरेंस होना चाहिए वो इक्वल होना चाहिए, सेम होना चाहिए। सेम ही आपको जो डिस्टेंस है सेम डिस्टेंस आपको रखनी है जब आप जो मोमबत्ती के जो टुकड़े हैं वो आप चिपका रहे हो। जो मोम है, मोम के टुकड़े जब आप चिपकाओगे तो दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो इक्वल होना चाहिए। अगर आप एक मीटर रख रहे हो तो एक, तो एक ही आपका होना चाहिए। तो इसी तरह आपके इसमें बताया गया। आगे है छड़ के एक सिरे को एक प्रयोगशाला स्टैंड पर कसिए। फिर क्या करना है, जो छड़ आपने ली है तो छड़ का एक सिरा क्या करना है आपको, जो प्रयोगशाला स्टैंड होता है उस पर आपको कसना है, टाइट आपको करना है। आपको स्टैंड ना मिले तो आप छड़ के एक सिरे को ईंटों के बीच में दबाकर रख सकते हैं। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप जो छड़ है, छड़ का एक सिरा आप ईंटों के बीच में भी दबाकर रख सकते हैं। अब छड़ के दूसरे सिरे को गर्म कीजिए। फिर क्या करना है, जो छड़ का दूसरा सिरा था तो वहाँ पर आपको वो गर्म करना है, ध्यानपूर्वक देखना है। फिर क्या करना है, आपको उसका परीक्षण करना है, केयरफुल उसे आपको देखना है।
ऊष्मा ज्वाला के सबसे निकट, जो ऊष्मा होगी वो ज्वाला के सबसे निकट के सिरे से दूसरे सिरे की ओर स्थानांतरित होती है। तो ऊष्मा जो होती है वो क्या करती है, वो एक यानी सबसे निकट के सिरे से दूसरे सिरे की ओर वो स्थानांतरित होती रहती है, चलती रहती है। जैसे इसका आप पिक्चर भी आप देख सकते हो। चलिए पिक्चर अगर हम देखें तो पिक्चर इसमें देखते हैं, ऊष्मा के स्थानांतरण में जो पिक्चर थी, देखिए ये आप पिक्चर देख सकते हो। यहाँ पर क्या किया गया, इस तरह आपको बोला गया, अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो ये ईंट आप देख रहे हो, तो ईंटों के बीच में आप इस तरह जो एल्यूमिनियम है लोहे के आपने छड़ लिए है, और यहाँ पर देखिए सेम डिस्टेंस आपको दिख रहा है। जब मोम के जो टुकड़े जो होते हैं वो उसने चिपकाए हुए हैं, तो सेम डिस्टेंस पर इसने चिपकाए हुए हैं, तो सेम डिस्टेंस इनके बीच में रखा हुआ है जब मोम के टुकड़े चिपकाए हैं। और साथ में यहाँ पर देखिए जो एक सिरे पर इसने मोमबत्ती अपनी जलाई है, तो मोमबत्ती जलाने के बाद इसमें बात की गई है जो ऊष्मा होती है वो क्या करती है, एक यानी एक सिरे से दूसरे सिरे की ओर वो क्या होती है, प्रवाहित होती है, चलती है। ये इसमें बात की गई है। जैसे आप देख रहे हो कि इस जो यहाँ पर आपने जो टुकड़ा चिपकाया था वो क्या हो गया, वो टुकड़ा आपका पिघल कर नीचे आपका गिर गया, तो पिघलना स्टार्ट हो जाएगा। जो मोम आपने चिपकाए थे वो पिघलना शुरू हो जाएगी, क्योंकि जो ऊष्मा है, जो गर्मी, उसे कहाँ से मिल रही है, यानी जो हमने मोमबत्ती दूसरे सिरे पर जलाई है तो वो एक सिरे से दूसरे सिरे की ओर बढ़ना चल रही है, और जिससे गर्मी जो हो रही है और उसी के कारण क्या हो रहा है, जो मोम है आपका वो टपकना शुरू हो जाता है और जो चिपका हुआ जो मोम का टुकड़ा था वो नीचे गिर जाता है। अब आता है नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक आता है चालन। चालन होता क्या है, तो चालन जो होता है वह प्रक्रम, वो प्रोसेस होता है जिसमें ऊष्मा किसी वस्तु के गर्म सिरे से, यानी जहाँ पर होट है यानी गर्म है, गर्मी है, तो गर्मी सिरे से, गर्म सिरे से या गर्म जो सिरा सिरा है, किनारा है, उससे ठंडे सिरे की ओर स्थानांतरित होती है, चलती है, चालन कहलाता है। ठोसों में ऊष्मा प्राय चालन के प्रक्रम द्वारा स्थानांतरित होती है। जैसे ठोस आपका होता है तो ठोसों में क्या होता है, तो ठोसों में जो ऊष्मा होती है वो प्राय चालन के प्रक्रम द्वारा स्थानांतरित होती है। तो ये जो चालन वही कहलाता है जो आपने अभी कैंडल में, जो कैंडल वाला आपने प्रोसेस देखा, जो ऊष्मा का स्थानांतरण आपने देखा, जिसमें एक सिरे से पे आपके जो मोमबत्ती जलाई हुई थी, दूसरा सिरा ईंटों के बीच में दबाया हुआ था और बीच में जो टुकड़े थे मोम के चिपकाए हुए थे, तो वहाँ पर जब एक सिरे के वहाँ पर मोमबत्ती जलाई हुई थी तो मोमबत्ती क्या कर रही थी, वो ऊष्मा को एक सिरे से दूसरे सिरे की ओर प्रवाहित कर रही थी, ठंडे सिरे की ओर जा रही थी, जिससे जो मोम के जो टुकड़े चिपकाए हुए थे, इस जो छड़ी हमने ली थी एल्यूमिनियम या लोहे की, उस छड़ी पर टुकड़े हुए जो मोम के टुकड़े चिपकाए गए थे वो क्या कर रहे थे, पिघलना शुरू हो रहे थे। तो यही क्या आपका ये प्रोसेस ही आपका चालन कहलाता है। नेक्स्ट आता है आपका अगला टॉपिक। अगले टॉपिक में क्या सभी पदार्थों में जितने भी पदार्थ होते हैं, जितने भी मटेरियल है, जितने भी सब्सटेंस होते हैं, उसमें ऊष्मा का चालन आसानी से हो जाता है।
चलिए पहला पॉइंट इसमें है क्या, खाना पकाने के लिए जब आप खाना पकाते हो, फूड आप फूड करते हो यानी फूड आप जब बनाते हो अपने घर पर यानी, तो उसमें उपयोग किए जाने वाले जो धातु के बर्तन में प्लास्टिक या लकड़ी की हत्ती लगी होती है। तो ये आपने देखा होगा जो आपके घर में चायदान जिसमें आप चाय बनाते हो तो वो उसमें क्या होता है, जो धातु आपकी बर्तन में या तो वो प्लास्टिक की होती है या फिर लकड़ी की आपकी लगी होती है। एज इसी तरह आपका जो कुकर बनाया जाता है, कुकर में भी आप देखोगे प्लास्टिक आपकी ज़्यादातर लगाई होती है, जो हत्ती होती है वो प्लास्टिक की आपकी कवरिंग होती है। इसी ये इसमें बात कही गई है। अगला पॉइंट है, क्या आप किसी तप्त बर्तन को हत्ती से पकड़कर बिना हाथ जलाए उठा सकते हैं? कि जो तप्त बर्तन है यानी गर्म बर्तन आपका है तो उसकी हत्ती से गर्म बर्तन को उसकी हत्ती से पकड़कर बिना हाथ जलाए उठा सकते हो। तो ये आपका क्या है कि अगर जो हत्ती जो लगी हुई है प्लास्टिक या लकड़ी की आपकी लगी हुई है तो आप इजीली जो बर्तन आपका गर्म है तब भी आप उसे हटा लोगे, क्योंकि जो प्लास्टिक है या फिर जो लकड़ी है वो गर्म नहीं रहेगी। अगर प्लास्टिक या लकड़ी का जो हत्ती है वो नहीं लगी हुई है तो आपका जो हाथ आपके जल जाएंगे। अब आता है अगला पॉइंट, किसी छोटे बर्तन या बीकर में गर्म पानी आपको लेना है। तो कोई भी आपने छोटा बर्तन ले लिया या बीकर आपने ले लिया तो उसमें आपको गर्म पानी लेना है। गोट जो वाटर होता है गर्म पानी आपको रखना है। कुछ वस्तुएं जैसे इस्पात, स्टील की चम्मच, जैसे आपकी स्टील की चम्मच आपने ले ली, या फिर प्लास्टिक का जो स्केल होता है जिसे आप स्केल आपकी होती है जो आप यूज़ करते हो, फीटी आप जिसे फीटी बोलते हो तो फीटी आप ले सकते हैं, पेंसिल ले सकते हैं, या विभाजनीय डिवाइज़र एक तरह आपको करने कलेक्ट करके रखने हैं। इन सभी वस्तुओं के एक सिरे को गर्म पानी में आपको डुबाना है। फिर क्या करना है, जो आपने गर्म पानी आपने लिया है तो उसमें इन्हें क्या करना है, डुबोना है आपको। कुछ देर प्रतीक्षा करने के बाद दूसरे सिरे को आपको छू कर देखना है। फिर क्या करना है, इसका वेट करना है कुछ टाइम के लिए। आपको कुछ टाइम जब पानी में आपने डुबो लिया उसके बाद कुछ देर प्रतीक्षा करने के बाद आपको क्या करना है, दूसरे सिरा, जो दूसरा सिरा था, एक सिरा आपने पानी में डुबाया, दूसरा सिरा जो आपका बचा हुआ है दूसरी साइड आपको क्या करना है, टच करके देखना है। अब आता है अगला वस्तु जो आपकी है, इसमें आता है वस्तु है पदार्थ जिसकी वस्तु बनी है, क्या दूसरा सिरा गर्म होता है या नहीं। तो जैसे हमने लिया स्टील की चम्मच हमने ले ली, तो स्टील की जो चम्मच है वो किससे बनी है, धातु से आपकी बनी है, तो क्या दूसरा सिरा गर्म होता है? हाँ, तो दूसरा सिरा भी क्या होगा आपका, गर्म होता है। अब आता है अगला, तो यही आपको पता चल गया कि अगर आप स्टील की जो चम्मच यानी जो बर्तन का जो स्टैंड होगा, जो बर्तन है, बर्तन की जो हत्ती होती है अगर वो स्टील की बनी होगी तो क्या जो हमारे हाथ होंगे वो जल जाएंगे, हम गर्म बर्तन को इजीली नहीं उतार पाएंगे। तो अगर जो हत्ती आपकी होती है, जो हत्ती लगी होती है कुकर में, वो क्या उस पर प्लास्टिक की कवरिंग आपकी रहती है। तो यही इसमें बात की गई है। अगला पॉइंट है चालक। अब आता है अगला चालक। जो चालक है क्या, जो पदार्थ अपने से होकर ऊष्मा को आसानी से जाने देते हैं, जो पदार्थ यानी जो वो मटेरियल जो अपने से होकर यानी जो अपने से होकर क्या जो ऊष्मा है, जो हीट होती है उसको आसानी से जाने देते हैं, उन्हें ऊष्मा का चालक कहते हैं। उदाहरण यानी एग्जाम्पल के तौर पर होता है एल्यूमिनियम, आयरन, लोहा तथा कॉपर या तांबा आपका है। तो एग्जाम्पल यानी चालक के जो एग्जाम्पल होते हैं एल्यूमिनियम होता है, आयरन जो कि लोहा है और कॉपर यानी तांबा आपका होता है। अब आता है नेक्स्ट कुचालक। अगला पॉइंट है चालक, आपने देख लिया, चालक के बाद आता है कुचालक। तो कुचालक क्या होता है? कुचालक होता है जो पदार्थ अपने से होकर, जो पदार्थ अपने से होकर ऊष्मा को आसानी से नहीं जाने देते उन्हें ऊष्मा का कुचालक कहते हैं। तो जो पदार्थ क्या होता है, जो पदार्थ अपने से होकर जो ऊष्मा है, जो हीट है उसको आगे यानी आसानी से नहीं जाने देते, उसी को क्या कह लेते हैं? कुचालक। वही हीट का यानी हीट का कुचालक आपका होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर है प्लास्टिक तथा लकड़ी। जैसे आपने एग्जाम्पल में देखा कि अगर हत्ती जो है प्लास्टिक या लकड़ी के आपके होते हैं तो आप इजीली उसे उतार लेते हैं। जो बर्तन आपका गर्म है उसे गर्म बर्तन को आप हत्ती के जरिए उतार लेते हैं। लेकिन अगर वो चालक यानी कुचालक की जगह वहाँ पर क्या होता है, चालक यानी स्टील की स्टील का वो होता तो आप नहीं उतार पाते। तो इसमें यही बात की गई है, चालक और कुचालक में यही डिफरेंस है। एक जो है ऊष्मा को परिवर्तित आसानी से जाने देता है और दूसरा आसानी से जाने नहीं देता। यही इसमें दोनों में डिफरेंस आपका है। एक चालक होता है, कुचालक होता है। चलिए अब अगला है कुचालकों को ऊष्मारोधी भी कहते हैं। जो कुचालक है ये ऊष्मारोधी कहलाते हैं। जल तथा वायु ऊष्मा के कुचालक है। जल और वायु जो होते हैं वो किसके कुचालक है? ऊष्मा के कुचालक आपके होते हैं। अब आता है अगला टॉपिक। नेक्स्ट जो टॉपिक है स्थानांतरण जल तथा वायु ऊष्मा के कुचालक है। स्थानांतरण जल या वायु जो है वो किसके है? ऊष्मा के कुचालक है। तब इन पदार्थों में ऊष्मा कैसे होते हैं? तो, तो तब पूछा गया है कि जो ये पदार्थ होते हैं, जो ये मटेरियल्स होते हैं, इसमें ऊष्मा का यानी हीट का कैसे होता है। तो गो इसमें सबसे पहले लिया गया गोल पैंदे का फ्लास्क लीजिए। गोल जो पैंदा होता है उसका फ्लास्क आपको लेना है। यदि फ्लास्क उपलब्ध ना हो तो बीकर लिया जा सकता है। अगर आपके घर पर फ्लास्क नहीं है तो आप बीकर भी ले सकते हैं। इसे जल से दो तिहाई भरना, फिर जल से क्या करना आपको, इसका जल से इसमें आपको दो तिहाई भरना है। इसको किसी तिपाई पर रखिए अथवा फ्लास्क को रखने का कोई ऐसा प्रबंध कीजिए जिससे कि आप इसके नीचे एक मोमबत्ती रखकर इसे क्या कर सके, गर्म कर सके। फ्लास्क में जल के स्थिर होने की प्रतीक्षा कीजिए। जो फ्लास्क है इसमें आपको जो जल है, जल का जो लेवल है वो स्थिर यानी एक जगह जब रुक जाए, जल का जो स्थिर है यानी हिले डुले नहीं तब वो रुक जाए, तभी उस तब तक उसका आपको वेट करना। एक स्ट्रो की सहायता से फ्लास्क के पैंदे के पैंदे पर पोटेशियम परमैंगनेट का एक क्रिस्टल धीरे से आपको रखना है। अब आता है अगला, क्रिस्टल को आपने रख दिया। इसके बाद आता है अब क्रिस्टल के ठीक नीचे मोमबत्ती जलाकर जल को गर्म कीजिए। फिर क्या करना है, जब आपने क्रिस्टल के नीचे क्या करना है, क्रिस्टल को आपने ठीक नीचे क्या करना है, मोमबत्ती आपको जलानी है, जलाकर आपको वहाँ पर रख देनी है। जल को आपको यानी मोमबत्ती जलाकर जो जल है, जो वाटर उसमें भरा हुआ है, उसे आपको गर्म करना है। जब जल को गर्म करते हैं, जब हम जल यानी जो वाटर हमने लिया है उसे गर्म करेंगे तो ज्वाला के पास का जल गर्म हो जाता है। तो जो ज्वाला है यानी जो आग जल रही है तो उसके आसपास का जो जल होगा वो कैसे हो जाएगा, गर्म आपका हो जाएगा। गर्म जल ऊपर उठता है तो गर्म जो वाटर होता है वो क्या करता है, ऊपर की ओर उठता है। यानी जो बीकर लिया है, जो बर्तन यानी फ्लास्क हमने लिया है, तो उसमें जो गर्म वाटर जो आग के पास का था वो गर्म होने के बाद क्या करता है, ऊपर की ओर उठता है। इस गर्म जल के आसपास का ठंडा जल उसका स्थान लेने के लिए आ जाता है। फिर क्या है, जो गर्म जल ऊपर उठता रहता है और जो ठंडा जल होता है वो नीचे, यानी जहाँ पर गर्म पानी नीचे था तो वो ऊपर की ओर चलता है और जो ठंडा पानी ऊपर की ओर था वो नीचे की ओर अपना आता रहता है। तो इसमें क्या होता है, ये गर्म जल के आसपास का ठंडा जल उसका स्थान लेने के लिए आ जाता है। फिर यह जल भी गर्म होकर क्या करता है, ऊपर उठता है तथा आसपास से जल फिर इसके स्थान पर आ जाता है। तो ये प्रोसेस आपका चलता रहता है। जब आप पानी गर्म करते हो तो पानी गर्म करने में क्या होता है, जो नीचे सबसे पहले जब नीचे का पानी आपका गर्म होता है, जो आग के आसपास रहता है वो ऊपर की ओर उठता है, तो उसके आसपास का जो पानी होता है वो नीचे जाकर फिर गर्म होने, तो ये प्रोसेस आपका चलता रहता है जब तक जो पानी है पूरा आपका गर्म नहीं हो जाता। यह प्रक्रिया, ये प्रोसेस तब तक चलता है जब तक कि सारा जल क्या है, गर्म ना हो जाए। तो ये प्रोसेस आपका तब तक चलेगा जब तक जो जितना भी वाटर आपने बर्तन में लिया हुआ है, जो भी बर्तन आपने लिया है, या तो बीकर लिया या फ्लास्क आपने लिया है, तो जब तक जो बीकर का या फ्लास्क का सारा पानी गर्म नहीं होता तब तक ये प्रोसेस आपका कंटिन्यू रहने वाला है। अब आता है अगला, ऊष्मा जो है वो स्थानांतरण की इस विधि को, जो ऊष्मा स्थानांतरण की जो विधि होती है यही क्या कहलाती है आपकी संवहन आपकी कहलाती है। तो संवहन अगर आपसे पूछने लगे संवहन क्या होता है, तो ऊष्मा स्थानांतरण की जो ये विधि आपको बताई है यही विधि आपकी संवहन बोली जाती है। नेक्स्ट अगला टॉपिक है वायु में स्थानांतरण। जो वायु है, वायु इसमें जल में आपने देख लिया जिसमें बोला गया था क्या था आपका, जो जल और वायु है वो किसका यानी ऊष्मा का कुचालक होता है। तो वायु में ऊष्मा का स्थानांतरण किस प्रकार होता है, धुआं किस दिशा में जाता है, जो धुआं होता है वो कौन से डायरेक्शन में जाएगा। ऊष्मा स्रोत के पास की वायु गर्म होकर ऊपर उठती है। जो ऊष्मा है वो स्रोत, जो सोर्स आपने लिया है उसके पास की जो वायु होती है वो गर्म होकर क्या करते हैं, ऊपर की ओर उठती है। इस प्रकार यह वायु भी गर्म हो जाती है। तो इस प्रकार क्या होता है, जो वायु होती है वो भी गर्म हो जाती है और यह प्रक्रिया चलती रहती है। तो ये प्रोसेस भी आपका कंटिन्यू रहता है। जैसे आपने वाटर में देखा कि वाटर जो गर्म हो जाता था वो ऊपर की ओर उठ जाता था, जो ठंडा रहता था वो नीचे। फिर यह प्रोसेस आपका कंटिन्यू रहता था जब तक बर्तन का सारा पानी आपका गर्म नहीं होता। इसी तरह वायु का आपका लिया गया है। एक मोमबत्ती आपको जलानी है, इसमें भी क्या करना है, आपको एक मोमबत्ती जलानी है। अपने एक हाथ को ज्वाला के ऊपर तथा दूसरे हाथ को ज्वाला के पार्श्व में आपको रखना है, यानी एक हाथ को आपको ऊपर रखना है, दूसरा नीचे आपको रखना है।
न, अब आता है क्या आपके दोनों हाथ समान गर्मी का अनुभव करते हैं। इसमें पूछा गया है कि जो आपके हाथ है, जो आपने एक हाथ आपने जो ज्वाला जलाया यानी मोमबत्ती में जो आपने मोमबत्ती जलती हुई जो मोमबत्ती है उसमें जो आग आपकी लग रही है, ऊपर जो मोमबत्ती जल रही है, एक हाथ आपने उस आग के ऊपर रखा है, दूसरा हाथ आपने नीचे की ओर रखा है। तो इसमें आपसे पूछा गया है कि आपको अब भी यानी दोनों हाथों में जो गर्मी है वो समान अनुभव यानी सेम आपको गर्मी लग रही है, सेम गर्मी का आपको अनुभव हो रहा है, फील आपको हो रहा है। यदि नहीं तो कौन सा हाथ, तो इसमें पूछा गया है कि यदि नहीं यानी सेम आपको जो गर्मी है वो आपको नहीं लग रही, उसका फील आपको नहीं आ रहा, तो अधिक गर्मी का जो अनुभव है, अधिक गर्म कौन सा हाथ आपका होगा। तो और ऐसा क्यों है कि दोनों हाथ आपके गर्म नहीं है जबकि दोनों क्या है आपके कैंडल पे है, तो ये इसमें पूछे गए हैं। आगे है सावधान, इसमें सावधान आपका दिया गया, अपने हाथों को ज्वाला से सुरक्षित दूरी पर आपको रखना है। जो हाथ आपके हैं वो आपको ज्वाला से सुरक्षित दूरी पर आपको रखने हैं जिससे कि वे जले नहीं। तो इतना यानी ये भी आपको करना है कि हाथ आपको इस तरह आपको रखना है कि जो आग पर आपने हाथ रखा है वो इतनी इतनी दूरी पर आपको रखना है जिससे जो आपका हाथ है वो जले ना। ऊपर की ओर वो ऊपर की ओर की जो वायु है वो संवहन द्वारा गर्म हो जाती है। तो ऊपर की जैसे आपने देखा है कि जो आग के आसपास क्या होती है, जो वायु होती है वो क्या होती है, गर्म आपकी होती रहती है और ऊपर की ओर उठती है। तो संवहन के प्रोसेस की वजह से जो हाथ आग के ऊपर रखा होता है, आग से यानी निश्चित दूरी पर जो रखा हुआ है वो क्या हो जाता है, गर्म आपका हो जाता है। लेकिन जो मोमबत्ती के नीचे की ओर जो हाथ रखा हुआ है वो क्या रहता है, ठंडा आपका रहता है। तो इसीलिए दोनों हाथ में जो गर्म यानी एक हाथ आपका ठंडा रहेगा, दूसरा हाथ आपका गर्म आपका रहेगा। तो इसीलिए जो ज्वाला से ऊपर का हाथ गर्मी अनुभव करता है। तो ज्वाला यानी आग से ऊपर का जो हाथ होता है वो आपका गर्म रहेगा संवहन के प्रोसेस की वजह से। लेकिन पार्श्व की वायु संवहन द्वारा गर्म नहीं होती, इसलिए यह वायु लो के ऊपर का वायु जैसी गर्म नहीं लगती। तो ये क्या होता है, ये आपकी ऊपर का हाथ आपका गर्म रहेगा, नीचे वाला हाथ जो होगा वो ठंडा आपका रहने वाला है। संवहन का प्रोसेस क्योंकि ऊपर की ओर आपका चल रहा है, वायु जो है वो ऊपर की ओर उठती है, जैसे वाटर का लेवल आपने देखा था। अब आता है नेक्स्ट, तटीय क्षेत्रों में रहने वाले लोग एक मनोरंजक परिघटना का अनुभव करते हैं। जो तटीय जो तटीय क्षेत्रों में जो रहने वाले जो लोग हैं, जो तटीय क्षेत्र में रहते हैं, वो क्या करते हैं, मनोरंजक परिघटना का अनुभव करते हैं। दिन के समय जो होता है, दिन यानी जब दिन होता है, मॉर्निंग टाइम में, यानी दिन के समय की बात इसमें की गई है कि स्थल जो धरती या थल होता है वो जल की अपेक्षा शीघ्र गर्म होता है। तो जल की अपेक्षा क्या होता है, वो शीघ्र गर्म रहता है। स्थल के ऊपर की वायु, जो स्थल के ऊपर की जो वायु है वो गर्म होकर क्या करता है, ऊपर उठती है। इसका स्थान लेने के लिए समुद्र की ओर से ठंडी वायु स्थल की ओर बहती है। तो इसका स्थान लेने के लिए क्या होता है, जो समुद्र की ओर जो ठंडी वायु स्थल की ओर बहती है, चक्र को पूरा करने के लिए स्थल की ओर से गर्म वायु समुद्र की ओर बह जाते हैं। फिर क्या होता है, यानी साइकिल जो कंप्लीट करने के लिए, यानी समुद्र की जो ठंडी ठंडी समुद्र की ओर से ठंडी वायु आती है और जो स्थल की ओर से गर्म वायु समुद्र की ओर जाती है, जिससे साइकिल जो होता है वो कंप्लीट आपका चलता रहता है। समुद्र की ओर से आने वाली वायु को समुद्र समीर कहते हैं। जो समुद्र की ओर से जो वायु आ रही है, जो हवा आ रही है, उसे क्या कहेंगे, समुद्र समीर आपको बोला जाता है। और जो स्थल की तरफ से आती है अब आया नेक्स्ट, यानी समुद्र समीर की ठंडी वायु का लाभ उठाने के लिए तटीय क्षेत्रों के भवनों में खिड़कियां समुद्र की ओर बनाई जाती है। तो जो समुद्र समीर की जो ठंडी वायु का जो लाभ लेने के लिए यानी उसका यूज, यानी जो समुद्र है आपका समीर, उसकी जो ठंडी वायु, जो ठंडी हवा है उसका लाभ लेने के लिए, ठंडी हवा लेने के लिए क्या किया जाता है, तो तटीय क्षेत्रों में जो लोग रहते हैं, जो अपना घर, जो अपना घर होता है वो समुद्र के किनारे यानी तटीय क्षेत्रों में जो बनाते हैं, वो समुद्र की जो ठंडी वायु का लाभ लेने के लिए, ठंडी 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 हवा लेने के लिए क्या करते हैं, उनके जो भवन होते हैं, जो घर वे बनाते हैं, उनकी जो खिड़कियाँ होती है वो समुद्र की ओर बनाते हैं, जिससे ठंडी हवा जो होती है वो घर में आ सके। अब आपका अगला पॉइंट है थल समीर। तो जो थल से यानी थल से समुद्र की ओर जो वायु जा रही थी, जो हवा जा रही थी, उसे थल समीर आपका बोला जाता है। पहला पॉइंट है इसमें रात्रि में यह प्रक्रम ठीक विपरीत हो जाता है। फिर क्या होता है, जो रात्रि आपकी होती है, जब रात होती है, रात्रि के समय की इसमें बात की गई है कि रात के समय में ये क्या हो जाता है, ये जो होता है ठीक विपरीत यानी इसके अपोजिट हो जाता है। जैसे स्थल से ठंडी, स्थल से गर्म जा रही थी और समुद्र से ठंडी आ रही थी, तो रात्रि के समय पर यह बिल्कुल आपका चेंज हो जाएगा, अपोजिट प्रोसेस आपका हो जाएगा। समुद्र का जल, समुद्र का जल इस तरह की अपेक्षा धीमी गति से क्या होता है, ठंडा होता है, इसलिए स्थल की ओर से ठंडी वायु समुद्र की ओर बहती है। तो स्थल की ओर से जो ठंडी वायु है वो समुद्र की ओर बहना शुरू कर जाती है। यह क्या कहलाती है, आपकी थल समीर कहलाती है। जब हम धूप में खड़े होते हैं, जब हम क्या करते हैं, जब हम धूप में खड़े होते हैं तो हम गर्माहट अनुभव करते हैं, तो हमें क्या लगता है, गर्मी लगता है, गर्माहट का हमें फील होती है। अब आता है आपका अगला टॉपिक है सूर्य से, सूर्य से हम तक ऊष्मा कैसे पहुंचते हैं। जो सूर्य आपका है यानी सन आपका है, तो वहां से जो हीट है, जो ऊष्मा है, वो कैसे हम तक पहुंचती है, ये इसमें पूछा गया है क्वेश्चन आपका था। चलिए पहला पॉइंट इसमें है, यह चालन अथवा संवहन द्वारा हम तक नहीं पहुंच सकती, क्योंकि इन दोनों प्रक्रमों में ऊष्मा स्थानांतरण के लिए माध्यम आवश्यक है। तो ये जो चालन या संवहन के प्रोसेस जो है उसके अनुसार तो यहाँ पर आपके नहीं पहुंच सकती। अगला पॉइंट है पृथ्वी तथा सूर्य के बीच के अधिकांश स्थान में कोई माध्यम जैसे वायु नहीं है। तो पृथ्वी और सूर्य के बीच के जो अधिकांश स्थान है, अधिकांश प्लेस है, स्थान आपका है, वहाँ पर कोई भी जो माध्यम है, जो मीडियम है, वो ऐसा नहीं है जैसे वायु वहाँ पर क्या है, नहीं है। तो अतः सूर्य से हम तक ऊष्मा एक अन्य प्रक्रम द्वारा आती है। तो एक दूसरा जो प्रोसेस है उसके द्वारा जो होते हैं, जो सूर्य है, जो सन है, वहाँ से जो हीट आती है वो नीचे यानी धरती पर आपकी आती है, जिसे विकिरण कहते हैं। तो इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है, विकिरण प्रोसेस आपका बोला जाता है। विकिरण द्वारा ऊष्मा के स्थानांतरण में किसी माध्यम जैसे वायु अथवा जल की आवश्यकता नहीं होती। तो जो प्रोसेस आपका अदर जो प्रोसेस है, दूसरा जो प्रोसेस है जिसे विकिरण का नाम दिया गया है, ये विकिरण प्रोसेस में ना तो जल की जरूरत पड़ती है ना ही वायु की जरूरत आपकी पड़ती है।
माध्यम विद्यमान हो या ना हो, विकिरण द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है। तो माध्यम जो है वो विद्यमान हो भी या नहीं भी, लेकिन विकिरण जो प्रोसेस है इसमें जो ऊष्मा का स्थानांतरण हो सकता है, यानी हीट का इसमें स्थानांतरण पूछा गया है कि हो सकता है। जब हम किसी तापक यानी हीटर के सामने बैठते हैं, जैसे आपके घर में जो हीटर है या फिर जो अब जो सर्दियों का सीज़न आपका चल रहा है, जो इलेक्ट्रिक आपके हीटर है उसकी बात इसमें की गई है, तो हमें इस प्रक्रम के द्वारा ऊष्मा प्राप्त होती है। तो इसी प्रोसेस के द्वारा क्या होता है, हमें ऊष्मा जो होती है, हीट जो है वो प्राप्त होती है। अब आता है अगला पॉइंट, ज्वाला से हटकर, जो ज्वाला है, जो आग है, उससे हटाकर रखा गए कोई गए कोई गर्म बर्तन ठंडा होते समय अपनी कुछ ऊष्मा को विकिरण द्वारा ही परिवेश के स्थानांतरित करता है। तो जैसे आपने जो गर्म पानी यानी गर्म पानी आपने कर लिया, जो बर्तन है उसे आपने आग से हटाकर, जो आग जलाई थी आग से हटाकर रखा, यानी कोई गर्म बर्तन जब आप ठंडा होते समय आप उसकी जो कुछ ऊष्मा होती है, कुछ हीट जो होती है, वो विकिरण द्वारा ही क्या होती है, परिवेश को स्थानांतरित करता है। हमारा शरीर विकिरण द्वारा ही परिवेश को ऊष्मा देता है। जो हमारी बॉडी है वो विकिरण वाला जो प्रोसेस है उसी के परिवेश को क्या देता है, हीट देता है तथा उससे ऊष्मा ग्रहण करता है, उससे क्या करता है, हीट जो है वो प्राप्त करता है, ग्रहण करता है। सभी गर्म पिंड विकिरणों के रूप में ऊष्मा विकिरित होता है। तो जितने भी गर्म पिंड होते हैं वो विकिरण वाला प्रोसेस ही यूज करते हैं। जब ये ऊष्मा विकिरण किसी अन्य वस्तु से टकराते हैं तो इनका कुछ भाग परावर्तित हो जाता है। जब ये ऊष्मा यानी जो हीट वाले जो विकिरण है ये जब किसी दूसरी वस्तु से क्या करता है, टकरा जाते हैं, तो इनका कुछ भाग क्या होता है, परावर्तित आपका हो जाता है, कुछ भाग अवशोषित हो जाता है, कुछ भाग इसका परावर्तित हो गया, कुछ भाग इसका जो होता है अवशोषित हो जाता है और कुछ भाग परागत हो सकता है। ऊष्मा के अवशोषित भाग के कारण वस्तु का ताप क्या होता है, बढ़ जाता है। तो ऊष्मा के अवशोषित भाग के कारण जो वस्तु है उसका जो ताप होगा वो क्या हो जाता है, इंक्रीज आपका हो जाता है, बढ़ जाता है। अब नेक्स्ट टॉपिक है आपका सर्दियों तथा गर्मियों में हमारे पहनने के वस्त्रों के प्रकार। तो सर्दियों और गर्मी में आप अलग अलग कपड़े अपने पहनते हैं। सर्दियों में आप <coughs> यानी ठंड के मौसम में, सर्दियों में आप विंटर सीजन में क्या करते हो, गर्म कपड़े आप पहनते हो और गर्मियों में आप ठंडे कपड़े आप पहनते हो। तो इसमें पूछा गया है कि हमारे पहनने के जो वस्त्रों के प्रकार इसमें पूछा गया है। पहला पॉइंट है इसमें, गर्मियों में हम हल्के रंग के वस्त्रों को वरीयता देते हैं तथा सर्दियों में हम गहरे रंग के कपड़े पहनना पसंद करते हैं। तो इसमें क्या डिफरेंस है, जब गर्मी होगी यानी समर सीजन आपका रहता है, समर यानी गर्मियों के टाइम में आप क्या करते हो, हल्के रंग के आप कपड़े पहनना पसंद करते हो और सर्दियों के टाइम पे आप जो डार्क कलर यानी गहरे रंग के कपड़े पहनना पसंद करते हो। दूसरा पॉइंट है, टीन के एक जैसे दो डिब्बे लीजिए। अब आपका इसका एग्जाम्पल के तौर पर आप देखिए, टीन के आपके दो डिब्बे लेने हैं, इनमें से एक के बाहरी पृष्ठ को काला तथा दूसरे के बाहरी पृष्ठ को सफ़ेद यानी श्वेत पेंट आपको करना है। तो एक को आपको काला करना है, दूसरों को आपको सफ़ेद करना है। दो डिब्बे आपने लिए, इसकी जो बाहरी यानी पृष्ठ आपकी बाहरी परत होती है तो वहाँ पर इसमें बात किया है, दोनों डिब्बों में बराबर मात्रा में आपको जल भरना है। तो दोनों डिब्बे आपने लिए, दोनों बार जो डिब्बे आपने लिए, दोनों डिब्बों में क्या करना है आपको इक्वल अमाउंट में आपको वाटर फिल करना है तथा उन्हें दोपहर के समय लगभग एक घंटे के लिए धूप में रख देना है। फिर क्या करना है, जब दोपहर होती है, जब धूप जो होती है यानी दोपहर के समय पर जब धूप जो होती है थोड़ी टाइट होते हैं यानी उस धूप में आपको क्या करना है, लगभग एक घंटे के लिए धूप में इन्हें रख देना है। दोनों बर्तन जो पानी से आपने भरे हैं, दोनों डिब्बे आपको धूप में रख देने हैं। दोनों डिब्बों में भरे जल के ताप आपको मापना है। फिर क्या करना है आपको उसका जो टेम्परेचर है दोनों डिब्बे का वो टेम्परेचर आपको मापना है। नेक्स्ट, क्या आप, अब आप क्वेश्चन इसमें पूछा गया है कि क्या आप दोनों के ताप में कुछ अंतर पाते हैं, तो ऑब्वियसली बात है दोनों के जो ताप है यानी टेम्परेचर में कुछ ना कुछ डिफरेंस इसमें आने वाला है। पहला पॉइंट है किस डिब्बे में जल अधिक गर्म है, तो इसमें पूछा गया कि कौन से डिब्बे में आपको बताना है कि जो जल है वो ज़्यादा गर्म है। केवल जल को छूकर भी आप दोनों के ताप में अंतर अनुभव कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको टेम्परेचर नापने के लिए कोई थर्मामीटर या फिर जो आपने प्रयोगशाला जो तापमापी है उसकी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। ये आप जो आपका टच करके भी यानी पानी जल को छूकर भी आप इसमें बता सकते हैं, जल को टच कर कर भी आपको पता चल जाएगा कि कौन सा जो डिब्बे का पानी गर्म है और कौन से डिब्बे का पानी ठंडा आपका है। इन दोनों में समान मात्रा में समान ताप लगभग 60 डिग्री सेल्सियस का गर्म जल भरिए। दोनों डिब्बों को किसी कमरे में अथवा छाया में आपको रखना है। 10 से 15 मिनट के पश्चात प्रत्येक डिब्बे के जल का ताप आपको ज्ञात करना है। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट, क्या दोनों डिब्बे, जो दोनों डिब्बे आपने लिए उनमें जल का जो ताप था वो समान दर से कम हुआ है। पहला पॉइंट, गर्मियों में सफ़ेद या हल्के रंग के वस्त्र तथा सर्दियों में गहरे रंग के वस्त्र पहनना अधिक आरामदायक प्रतीत होता है। तो क्या होता है, जो गर्मी है, गर्मियों में सफ़ेद या हल्के रंग के वस्त्र तथा सर्दियों में गहरे रंग के वस्त्र पहनना अधिक क्या होता है, कंफर्टेबल आपको फील कराता है। गहरे रंग के पृष्ठ अपेक्षाकृत अधिक ऊष्मा अवशोषित करते हैं। जो गहरे रंग के होते हैं तो वे जो गहरे रंग के जो कपड़े आप पहनते हो वे क्या करते हैं, ऊष्मा को अवशोषित करते हैं। ऊष्मा जो यानी जो हीट होती है उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं। जैसे आपने गर्मी के टाइम पर जो देखिए, गर्मी के टाइम पर क्या है, आप लाइट कलर पहनते हो, लेकिन जो विंटर सीजन आपका है, सर्दियों का टाइम होता है, उसमें आप ज़्यादा डार्क कलर के कपड़े पहनना पसंद करते हो। क्यों? जो डार्क कलर के जो कपड़े होते हैं, जो क्लोथ आपके हैं, वो ज़्यादा क्या करते हैं, जो हीट होते हैं उसको एब्जॉर्ब कर पाते हैं, जिससे जो शरीर है वो क्या है, आपका जो कप, कपड़े पहनते हो वो गर्म आपके यानी गर्माहट यानी हीट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। अब आता है अगला पॉइंट, इसलिए सर्दी में गहरे रंग के वस्त्र पहनना हमें सुखद लगता है, कंफर्टेबल फील होता है। हल्के रंग के कपड़े उसमें विकिरणों के अधिकांश भाग को परावर्तित कर देते हैं। जो हल्के रंग के जो कपड़े होते हैं, जो लाइट कलर के कपड़े होते हैं, वो ऊष्मीय विकिरणों के अधिकांश भाग को क्या कर देते हैं, परिवर्तित आपके कर देते हैं। इसलिए गर्मियों में हम को हल्के रंग के वस्त्र अधिक आरामदायक लगते हैं। तो इसलिए क्या करते हैं हम गर्मियों में यानी समर में जब गर्मियों आपकी पड़ी होती है उस टाइम क्या करते हैं हम हल्के रंग के कपड़े अपने पहनते हैं।
आ है लास्ट टॉपिक आपका बचता है। अब जो लास्ट टॉपिक है सर्दियों में, जब विंटर यानी जो आप आपका टाइम चल रहा है सीजन, जो विंटर सीजन आपका चला हुआ है, इसमें पूछा गया है जो सर्दी में जो ऊनी वस्त्र है हमें उष्ण बनाए रखते हैं क्या, यानी उष्ण उसमें बना रहते हैं कैसे। पहला पॉइंट है इसमें सर्दियों में हम ऊनी वस्त्र पहनते हैं, ऊन ऊष्मारोधी है। सर्दियों में हम जो है ऊनी कपड़े पहनते हैं, ऊनी वस्त्र पहनते हैं, तो उससे क्या होता है जो ऊन होती है वो उष्ण रोधी आपकी होती है। ऊन के रेशों के बीच में वायु फंसी ट्रैप रहती है। यह वायु हमारे शरीर की ऊष्मा को ठंडे परिवेश की ओर विकसित होने से रोकता है, हमें उष्णता का अनुभव होता है। तो क्या होता है जब हम ऊनी कपड़े पहनते हैं सर्दियों के टाइम पर, जो उस जो इनके बीच में जो रेशो होते हैं, जो धागे होते हैं, ऊन के बीच में जो रेशे होते हैं यानी जो धागे होते हैं, उनमें क्या होता है जो वायु होती है वो ट्रैप रहती है, फंसी हुई आपकी रहती है, ट्रैप रहती है। जो क्या करते हैं जो वायु है ये हमारे शरीर की जो ऊष्मा है यानी हीट है उसको ठंडे परिवेश की ओर डेवलप करती है। डेवलप होने से क्या करता है रोकती है, अतः हमें उष्णता का क्या होता है अनुभव होता है। सर्दियों में आपको एक मोटे कंबल अथवा एक के ऊपर एक जुड़े दो पतले कंबलों में से किसी एक का चुनाव करके उपयोग करने की छूट है। दो कंबलों के बीच में वायु की एक परत विद्यमान है। दो कंबलों के बीच में क्या होती है, जैसे आप डबल कपड़ा यानी डबल डबल जो आप कपड़ा यूज करते हो, यानी सोते टाइम क्या हो, जब आप सोते हो तो जब आप दो रिजाई या फिर दो कंबल आप रखते हो, उसकी इसमें बात की गई है, यानी एक तो आप मोटा कंबल रख लीजिए या फिर दो आपने कंबल रखे हैं जिसमें दो कंबल आपने लिए, जिसमें जो होगी एक कंबल के बीच में क्या होगी मोटी जो बीच में जो होगी वायु की परत उसमें विद्यमान होगी, वायु की परत उसमें आ जाएगी। अब आता है नोट, अगला पॉइंट है नोट। हम अपने घरों को ठंडा या गर्म रखने के लिए कोयला या लकड़ी जैसे ईंधन अथवा विद्युत का उपयोग करते हैं। तो हम जो हमारे घर है उनको ठंडा या गर्म करने के लिए, ठंडा या गर्म रखने के लिए क्या करते हैं, कोयला या लकड़ी जैसे ईंधन अथवा विद्युत का यूज़ करते हैं। क्या ऐसे भवन बनाना संभव है जिन पर बाहर की गर्मी या सर्दी का कोई प्रभाव ना हो? तो हम ऐसे भवन भी बना सकते हैं, ऐसे जो घर है वो भी बना सकते हैं। वो पॉसिबल है कि जिस पर जो बाहर की जो गर्मी है या फिर जो सर्दी है यानी मौसम जो बाहर का है उसका कोई भी इफेक्ट वहाँ पर ना पड़े। भवन की बाहरी दीवार को यदि ऐसा बनाया जाए कि उसके बीच में जो वायु की एक परत बंद हो जाए, तो वो जो घर है वो जो भवन आप बना रहे हो या घर जो है वो इस तरह का आप निर्माण कर सकते हो, बना सकते हो, जो उसकी बाहरी दीवार है उसे कि उसके बीच में जो वायु की एक परत जो है वो न बंद हो जाए, तो ऐसा संभव किया जा सकता है। ऐसा करने की एक विधि है कि भवन निर्माण में जो खोखली ईंटों का उपयोग किया जाए जो कि आजकल उपलब्ध है। तो भवन निर्माण जब आप कर रहे हो, घर आप बना रहे हो, तो वहाँ पर आप खोखली जो ईंट है उनका यूज़ आप कर सकते हो। तो खोखली ईंट का यूज़ करके आप जो बीच में जो परत बनती है तो वो परत आप बना सकते हो, तो ये आपका पॉसिबल हो सकता है। चलिए ये आपका जो चैप्टर था वो खत्म आपका हुआ है। चलिए आज जो टॉपिक है हमने ऊष्मा यानी हीट के बारे में अपना पढ़ा, चार चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिए क्लास सेवेंथ के। चलिए नेक्स्ट चैप्टर हम कल करेंगे, कल इसका डिस्कस करेंगे। चार चैप्टर हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं और जो क्लास सिक्स की जो साइंस थी आपकी उसे हम ऑलरेडी सारा आप कंप्लीट कर सकते हैं।
डिस्कस हमने कर लिया। जो भी बच्चे बाद में वीडियो देख रहे हैं वो प्लेलिस्ट से जाकर क्लास सिक्स के सारी क्लासेस अपनी देख सकते हैं। सारे चैप्टर जो सिक्सटीन चैप्टर आपके हुए हैं सारे के सारे आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.